दो फटाफट फटाफट आप लोगों का वीकेंड कैसा रहा? अच्छा रहा? यार सर वीकेंड चला गया, पता ही नहीं चला। सर हम घूमने गए थे वीकेंड में। हाँ, क्या किया पुणे वाले बच्चों ने वीकेंड में, क्या किया ये बताओ? सोए थे? ओ भाई साहब, ये बड़ा जरूरी चीज है क्योंकि लाइफ में जो सोने में मजा है वो किसी कोने में नहीं करके, ठीक है। ये ऐसी आवाज लास्ट बैच में छह लोगों ने निकाली थी, मैंने फेंक दिया था बाहर, ठीक है। दो हॉस्पिटल में है और चार जो है बोलते हैं स्वर्ग में है। हाँ तो अच्छी बात है, क्रिकेट खेले थे, कोई सोया था, कोई मस्ती की थी, वेरी गुड, मस्ती की थी तुमने। चलिए तो रिवाइज कर लेते हैं, आप लोग मेरे साथ साथ रिवाइज करेंगे जो हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था। तो लास्ट लेक्चर में जैसा कि आपको पता है हमने टैक्स रेट निकालना सीखा था, टैक्स रेट पढ़ा था कि सर कौन से पर्सन के लिए क्या टैक्स रेट्स होती है। तो टैक्स रेट दो तरह की होती है, एक आपकी जनरल टैक्स रेट और एक तुम्हारी स्पेशल टैक्स रेट। अभी तक हमने जनरल टैक्स रेट पे डिस्कशन करना चालू किया, स्पेशल टैक्स रेट पे अपन करेंगे कल परसों में। जनरल टैक्स रेट कहां दे रखी है? तो जनरल टैक्स रेट दे रखी है फाइनेंस एक्ट 2023 में। लेकिन सर स्पेशल टैक्स रेट कहां दे रखी है? तो मैं बताऊं, स्पेशल टैक्स रेट आपके दे रखी है इनकम टैक्स एक्ट 1961 में। अब ये स्पेशल टैक्स रेट क्या होती है? जैसे विनिंग की इनकम होती है उस पर 30% टैक्स लगता है, बिटकॉइन की इनकम पे 30% टैक्स लगता है। जो कैश क्रेडिट आपके बैंक अकाउंट में पैसा आ गया, आपसे पूछा कहां से आया, आप बता ही नहीं पा रहे हो, आ कर रहे हो, तो उस केस में 60% टैक्स लगता है। एलटीसीजी नॉर्मल वाले पे 20%, एलटीसीजी शेयर मार्केट वाला है तो 10%, एसटीसीजी पे 15%, ये अपन पढ़ेंगे आगे जाके। हमने सबसे पहले देखा कि in case of the individual HUF, AOP, BOI, artificial juridical person, tax rate क्या रहती है। तो individual HUF, AOP, BOI, artificial juridical person, भले वो रेजिडेंट रहे या नॉन रेजिडेंट रहे, यहां 2,50,000 का बेसिक एग्जेम्पशन है। तो 2,50,000 पे डैश पे dash 250 to 5 lakh, 5 lakh to 10 lakh, 20% more than 10 lakh, 30%. Now in case of the senior citizen, senior citizen का मतलब होता है resident individual age 60 years और more in the previous year. अपना प्रीवियस ईयर कौन सा है? 23-24। तो 23-24 में किसी का एज अगर 60 इयर्स या उससे ज्यादा हो चुका है तो उसको हम सीनियर सिटीजन बोलेंगे। सीनियर सिटीजन के केस में आपका बेसिक एग्जेम्पशन है वो अप टू 3 लाख का रहेगा। 3 लाख तक की इनकम पे कोई टैक्स नहीं लगेगा। 3 लाख टू 5 लाख 5%, 5 लाख टू 10 लाख 20% मोर देन 10 लाख 30%। अब एक चीज समझना, हमने पढ़ा super senior citizen. Super senior citizen का मतलब होता है रेजिडेंट इंडिविजुअल जिसका एज 80 इयर्स या उससे ज्यादा होता है इन द प्रीवियस ईयर। इसके केस में अप टू 5 लाख तक कोई भी टैक्स नहीं लगता, मींस 5 लाख तक डैश पे dash, 5 lakh to 10 lakh 20% more than 10 lakh 30%।
अगर कोई ऐसा पर्सन है जो अपना बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा है, सिक्सटीएथ बर्थडे या एटीएथ बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा है फर्स्ट अप्रैल नाइन, फर्स्ट अप्रैल 2024 को, तो भी यह माना जाएगा कि उसका 60 इयर्स या 80 इयर्स कंप्लीट हो गया है 31 मार्च 2024 को, एंड करंट ईयर में उसको हायर बेसिक एग्जेम्पशन 3 लाख 5 लाख का बेसिक एग्जेम्पशन का बेनिफिट मिल जाएगा। चलिए उसके बाद हमने पढ़ा सरचार्ज। क्या पढ़ा? सरचार्ज। सरचार्ज का मतलब होता है कि आपके टैक्स पे टैक्स लगेगा। मींस जो टैक्स लग रहा है वो तो लगेगा, उसके ऊपर और एक्स्ट्रा टैक्स लगेगा, that is called surcharge. But हर किसी को नहीं लगता सरचार्ज यहां जिंदगी में, सिर्फ उन्हीं लोगों को लगता है जो ज्यादा पैसा कमाते हैं। मींस आप और मेरे जैसे गरीब लोग हैं वो सिर्फ सरचार्ज पढ़ने में पढ़ते हैं, रियल लाइफ में हमको नहीं लगता। तो अगर आपकी टोटल इनकम अप टू 50 लाख है तो उस पर कोई सरचार्ज नहीं आएगा। बट अगर 50 लाख से लेके 1 करोड़ है तो जो टैक्स आएगा उस पर 10% सरचार्ज। 1 करोड़ से 2 करोड़ है तो टैक्स आएगा उस पर 15% सरचार्ज। 2 करोड़ से 5 करोड़ है तो जो टैक्स आएगा उस पर 25% सरचार्ज। एंड गाइस 5 करोड़ से ज्यादा है तो टैक्स आएगा उस पर 37% सरचार्ज। अब एक बात समझना, आप टैक्स ले लो, उसमें सरचार्ज ऐड कर दो अगर लगता है तो, उसमें फिर आपको 4% हेल्थ एंड एजुकेशन सेस हमेशा ऐड करना पड़ेगा। जो भी तुम्हारी टोटल इनकम होती है एंड नेट टैक्स पेबल आता है उसको 10 रुपीज में राउंडेड ऑफ करना है। 10 रुपीज में राउंडेड ऑफ करने का मतलब क्या होता है कि आपका 1 2 3 4 है तो आप लोअर वाले 10 में चले जाइए और 5 6 7 8 9 है तो आप अपर वाले 10 में चले जाइए। चलिए हमने कुछ लोगों का टैक्स वगैरह यहां कैलकुलेट किया था, उसके बाद हमने कॉन्सेप्ट चालू किया था that is the marginal relief. अब ये मार्जिनल रिलीफ क्या होता है पता है कि बहुत बार ऐसा होता है कि आपका इनकम 50 लाख से लिटिल बिट हायर है, थोड़ा बहुत ज्यादा है, थोड़ा बहुत मतलब 50 लाख से थोड़ा बहुत 20,000 30,000 1 लाख 2 लाख 3 लाख ज्यादा है, तो आपको मार्जिनल रिलीफ कॉन्सेप्ट चेक करना पड़ेगा। अब आप बोलोगे सर मार्जिनल रिलीफ कॉन्सेप्ट कैसे चेक करेंगे, तो आपको क्या करने का, बड़ा सिंपल मैंने स्टेप बताया था। आप एक काम करिए, जैसे इस एग्जांपल में आपकी इनकम है वो 50 लाख 20,000 थी, तो पहले आप 50 लाख 20,000 पे जो टैक्स आता है वो टैक्स निकाल दीजिए, उसमें आपको सरचार्ज ऐड करना है। जो सरचार्ज रहेगा वो ऐड करना है। जैसे इसमें 10% सरचार्ज लगेगा, इनकम आपका 50 लाख से ज्यादा था तो 10% सरचार्ज लगेगा, तो आप सरचार्ज को ऐड कर दीजिए। सरचार्ज को ऐड करने के बाद आपको क्या करना है, यहां पे ऐसा लिखना है कि this amount is restricted to tax on 50 lakh. अगर 50 लाख ही इनकम होती तो आपका टैक्स कितना होता वो ले लीजिए, और 50 लाख के ऊपर वाला income as it is Nirmala Sitharaman ji को दे दीजिए। तो जो भी नेट टैक्सेबल इनकम है माइनस 50 लाख, ये डिफरेंस है, इसको ऐड कर दीजिए। इन दोनों में से लोअर वाला है वो कंटिन्यू करिए, आपको ऑटोमेटिकली यहां मार्जिनल रिलीफ का अमाउंट मिल जाएगा।
और जो भी बचेगा उसमें फिर हेल्थ एंड एजुकेशन सेस है वो आपको ऐड करना है। तो देखो, जब भी आपकी इनकम 50 लाख से थोड़ी बहुत ज्यादा है, मींस 50 लाख से 1 लाख 2 लाख 3 लाख ज्यादा है, तो आपको चेक करना चाहिए। पहले आप टैक्स निकालिए, सरचार्ज ऐड करिए, और सरचार्ज ऐड करने के बाद फिर आप यहां पे लिखेंगे कि टैक्स ऑन 50 लाख, अगर 50 लाख ही इनकम होती तो कितना टैक्स लगता, और 50 लाख के ऊपर जितना कमाया वो as it is Nirmala Sitharaman ji को आप दे दीजिए, और इसकी जो टोटल आएगी और जो ऊपर आपका टैक्स आ रहा था विच एवर इज लोअर है उसको आपको कंटिन्यू करना है। ऑटोमेटिकली यहां पे मार्जिनल रिलीफ मिल जाएगी। You got my point और नॉट? यस। चलिए अब एक बात समझना, यहां पे ये Telegram का ग्रुप का लिंक दे रखा है, अभी नहीं, अभी नहीं, अभी नहीं, अभी नहीं, बिल्कुल नहीं। अभी मुझे पता है तुम मोबाइल देखोगे तो उसका भी तो मैसेज आ रखा है करके, ठीक है, उसको भी तो गुड मॉर्निंग बोलना है, तो वो अपन बाद में करेंगे। हाँ, तो जैसे ही ब्रेक होगा ना, तो ब्रेक में मैं आपको ये बताऊंगा, तो ब्रेक में आप स्कैन कर लेना, ठीक है। अभी का भी ऐसे क्या कर लोगे, उस पर कुछ नहीं, क्लास नोट डाला हुआ है 3 दिन का, ठीक है। चलिए अब अपन आगे बढ़ते हैं। मुझे एक बात बताओ, अपन मार्जिनल रिलीफ लास्ट लेक्चर में पढ़ रहे थे, उसी के साथ आगे कंटिन्यू करेंगे, बट मेरे को यहां पे एक क्वेश्चन लिखवाऊंगा, आप एक बार ट्राई करेंगे, ठीक है। यह हमारे बैच का एक स्टैंडर्ड रूल रहेगा कि हमेशा एक बार आप ट्राई करेंगे और उसके बाद मैं आपको उसका आंसर बताऊंगा, ठीक है। मैं कुछ चीजें ऐसी रखूंगा जिसमें मैंने चीज बता नहीं रखी होगी, बट आपका दिमाग एक बार उस डायरेक्शन में चल रहा है या नहीं, वो मुझे आपको समझाना है। चलिए अपन एक क्वेश्चन लिखेंगे, एक्स्ट्रा क्वेश्चन लिखिए। ये एग्जाम्पल नंबर कौन सा रहेगा, लास्ट एग्जाम्पल कौन सा था? हाँ, ये यहां से अपना डे नंबर 4 स्टार्ट होता है, ये एग्जाम्पल नंबर 6 रहेगा, जो भी एग्जाम्पल है लिखिए। Mister J J is resident individual having age of 52 years. Mr. JJ is resident individual having age of 52 years. Total income for previous year 23-24 is rupees 1 crore 2 lakh 30,000. Total income for previous year 23-24 is 1 crore 2 lakh 30,000. Calculate tax liability. Calculate.
Calculate tax liability, ignore section 115 BAC। चलिए आप मुझे एक बार टैक्स लायबिलिटी कैलकुलेट करके बताइए कि इसका टैक्स कितना आएगा मार्जिनल रिलीफ को कंसिडर करते हुए करके, ठीक है। देखो एक बार इनकम, क्योंकि लास्ट तीन अपन ने क्वेश्चन किए थे उन तीनों में income little bit more than 50 lakh था। जैसे यहां 51 लाख था, गंगा वाला क्वेश्चन तुम लोगों ने किया था, उसके पहले वाले क्वेश्चन में था वो 50 लाख 20,000 था। तो लास्ट के दोनों क्वेश्चन में आपका income little bit more than 50 lakh था, लेकिन यहां पे इनकम आपका 1 करोड़ से ज्यादा है। तो देखो कैसे करते हैं, एक बार ट्राई करो और फिर आप बोलोगे, आप आंसर मुझे पता है आप में से 90% बच्चों का आंसर गलत आएगा, बट कोई दिक्कत नहीं करके, ठीक है। एक बार 2 मिनट ले लो, और 2 मिनट ले लो, और 2 मिनट ले लो। चलिए आंसर है आप लोगों के। चलिए सबसे पहले तू ही बोल दे। पहला आंसर 36,85,474, 474 मतलब 400 बोल सकते हैं इसको। 31 लाख 500, 31 double zero five double zero, right right. चलिए Thirty four lakh fifty six thousand seven hundred, very good. और बताओ, एक का आया twenty nine lakh twenty five thousand, भूमिका। हाँ,
Thirty two lakh nine ninety three thousand five seventy six.
thirty two lakh ninety three thousand five seventy six. हाँ, thirty four lakh forty six thousand two hundred seventy four. बेटा मुझे एक पानी देना, पानी का। हाँ,
Sir thirty one lakh
thirty one lakh
sixty four thousand
two hundred. चलिए बहुत सारे आंसर आ गए। मेहर, भूमिका, बहुत सारे आंसर आ गए। और कोई? Thirty, thirty two lakh seventeen thousand five hundred. भाई साहब इतने भी नहीं लाने थे,
Seventy five
सिर्फ seventy five thousand.
Thirty two lakh seventy five thousand nine
Thirty two lakh seventy five thousand and nine hundred. ये ना बोतल इधर रख लेना बेटा, इसके ऊपर यहां रख लेना। हाँ चलिए, हाँ thirty one lakh, thirty one lakh sixty four thousand two hundred, ये आंसर आ रहा है बहुत सारे लोगों का ऐसा।
Thirty four lakh
फोर्थ वाला, ये वाला थर्टी टू नाइनटी थ्री, थर्ड वाला, ओ अच्छा, ऐसा नहीं होता बेटा, एक बार बोल दिया वो लिख लिया, लिखने के बाद चेंज नहीं हो सकता। अनिकेत, आदर्श, हिमानी, नैन्सी, चेंज नहीं हो सकता एक बार लिखने के बाद, ठीक है? नहीं, बिल्कुल नहीं दूंगा ऑप्शन। थर्टी वन सिक्सटी फोर कौन सा वाला है? ये वाला। चलो चेक करेंगे, पहले एक बार इडियट जीनियस करते हैं। आप में से कितने प्रतिशत भारतीय ये बोलते हैं कि पहला आंसर सही है? Raise your hand. Number of person लिख लेते हैं, एक बंदा बोल रहा है, very good, may be possibility ये सही रहे, हाँ ऐसा हो सकता है, एक बंदा बोल रहा है। कितने लोग बोलते हैं दूसरा आंसर सही है? Raise your hand. उसमें भी एक ही है भाई साहब, अपने साथ में थोड़ा तो सपोर्ट लो कहीं से। तीसरा आंसर सेवन हंड्रेड वाला, one two three four five six seventeen, 17 लोग बोल रहे हैं। कितने लोग बोल रहे हैं चौथा आंसर सही है? ओ दीदी ओ, आपने तो अभी बोला था चौथे पे मार्क करो, तीसरा बोला था। कितने लोग बोलते हैं चौथा सही है? कोई नहीं है। अच्छा उधर है क्या? ऑनलाइन वालों ने आंसर दिया ही नहीं। ऑनलाइन वाले इतना वाहियात नहीं दे सकते। ऑनलाइन वाले, ऑनलाइन वाले बेचारे बार बार लिख रहे हैं। हाँ हाँ मान लिया सब ऑनलाइन वालों को मैंने मान लिया तुम्हारा आंसर, ठीक है। चलो ऑनलाइन वालों ने बेचारों ने आंसर दिया तो वो बोलते हैं हमने दिया, तुमने क्या दे तो देते हो आंसर, उसके बाद बोलते हैं नहीं नहीं ये नहीं। चलो उसके बाद अगला आंसर कितने लोग? ओ भाई साहब ये तो ज्यादा हो गए यार बच्चे, 52 बच्चे। ये वाला कितने लोग बोल रहे हैं? ओ भाई साहब 400 बच्चे। और ये वाला कितने लोग बोल रहे हैं?
सर एक और वाला भी आंसर।
एक और आ रहा है ना, वो तुम्हारा लिखेंगे, ठीक है। चलो ये, ये भी बोल रहे हैं यार 15 लोग। और लास्ट वाला कोई किसी ने नहीं बोला, कोई इसका जिम्मेदारी लेने को तैयार ही नहीं है। आपका आंसर नया वाला बोलो।
Sir thirty four lakh eighty thousand six twenty.
thirty four lakh eighty thousand six twenty. हाँ बोलो।
Thirty four lakh forty three thousand two eighty.
forty three thousand two eighty four, very good. अच्छा एक और है, अब मैं आंसर नहीं लूंगा बस। हाँ बोलो।
Thirty four lakh six thousand nine thirty six.
thirty four lakh six thousand nine thirty six. चलिए सफिशिएंट आंसर यहां पे ले लिए, अगर और टाइम लगाएंगे तो 200 आंसर आ जाएंगे इनके। चलिए चेक करते हैं किसका आंसर सही है किसका आंसर गलत है। मैं यहां पे टैक्स कैलकुलेट, कोई ऐसा बोल सकता है कन्विंसिंग के साथ कि मेरा आंसर सही है? एनीवन? और ये कौन सा आंसर का आप तरफदारी कर रहे हो? 400 वाला का? हाँ, तो सबसे ज्यादा मेजोरिटी इस आंसर की है। ये, ये नहीं, ये, ये और दूसरा कौन सा? 52 वाला, मतलब अच्छा ये, हाँ, तो ज्यादा लोग जो है वो इसकी तरफदारी कर रहे हैं, बट लोग कुछ कुछ कन्विंसिंग के साथ बोल रहे हैं कि ये सही है। चलो चेक करते हैं, चेक करते हैं, चेक करते हैं, ठीक है। चलो तो आपका दिमाग इधर होना चाहिए अब थोड़ी देर के लिए। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था बट ऑब्वियसली थोड़ा ट्रिकी था। Calculation of tax liability इस बंदे की टैक्स लायबिलिटी कैलकुलेट करेंगे, स्लैब रेट से करेंगे, तो अप टू 2,50,000 डैश पे डैश, उसके बाद 2,50,000 से लेके एंड 5 लाख कितना परसेंट लेने का? 5% 12,500, 5 लाख से लेके एंड 10 लाख 20% 1 लाख, 10 लाख से अप टू 1 करोड़, 1 करोड़ 2 लाख 30,000, 1 करोड़ 2 लाख 30,000 मतलब 92 लाख 30,000 पे 30%, इट्स कम्स टू 2769, तो 30% 2769। चलिए टोटल कितना हुआ? 28 लाख 81,500। एक बात बताओ, सरचार्ज लगेगा या नहीं लगेगा? कितना परसेंट? 15%, क्योंकि इनकम 1 करोड़ से ज्यादा है तो आपका सरचार्ज 15% लगेगा। तो ऐड करेंगे, add surcharge at the rate 15%, तो इसका 15% सरचार्ज 4,32,225 आया, तो इसकी टोटल कर दी तो 33,13,725 आ गया। यहां तक कोई दिक्कत नहीं है, यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं है। अब रुक जाना, यहीं पे रुक जाना। एक बात बताओ, ये बंदा ये बोलता है कि मैंने गलती कर दी कि 2,30,000 इनकम ज्यादा कमा लिया, अगर मैं 1 करोड़ इनकम ही कमाता तो मेरा टैक्स कितना आता भाई? क्योंकि एक बात बताओ, जैसे ही 1 करोड़ से इनकम ज्यादा हुई आपके सरचार्ज की रेट चेंज हो गई। पहले 10% लगता था, उसकी जगह कितना लग रहा है? 15% लग रहा है। सरचार्ज की रेट चेंज हो गई। तो अगर आप 1 करोड़ ही कमाते तो आपका टैक्स कितना आता? तो देखो, अगर आप आपकी टोटल इनकम जो है वो टोटल इनकम अगर 1 करोड़ ही होती तो उस पे आपका टैक्स कितना आता? तो टैक्स निकालते टाइम मैं बोलूं अप टू 2.5 लाख तक तो डैश आता, मोर देन 25 लाख अप टू आपका 5 लाख जो है वो आपका 12,500 आता, 5 लाख से लेके एंड 10 लाख तक आपका 1 लाख आता, एंड गाइस आपका वन, 10 लाख से लेके अप टू 1 करोड़ 90 लाख पे 30% आता, तो 90 लाख पे 30% कम्स टू द 27 लाख आता। हाँ गाइस, तो मैं बताऊं आपका टैक्स कितना आता? 28,12,500। लेकिन एक बात बताऊं, अगर आपका टोटल इनकम 1 करोड़ ही होता तो सरचार्ज तो लगता ना भाई, 15% नहीं लगता बट 10% तो लगता ना, 15% सरचार्ज नहीं लगता, हाँ बट 10% तो लगता ना। तो यहां बच्चों ने गलती कर दी, इसमें ऐड करो 10% सरचार्ज, तो 10% सरचार्ज 281,250 और यहां पे बेटा 28,12,500 प्लस 10% करोगे तो कितना आ जाएगा? 30,93,750। अब आप समझो, रुक जा, अब आप समझो, इधर देखो, अगर आपकी इनकम 1 करोड़ ही होती तो आप पे टैक्स कितना आ रहा है? 30,93,750। हाँ, आपकी इनकम कितने से बढ़ गई? 2,30,000 से बढ़ गई, और उसकी वजह से आपका टैक्स है वो 33,13,725 आ रहा है। भाई हमको है ना वो 2,30,000 चाहिए ही नहीं, मान लो कितना इनकम एक्सेस कितना 2,30,000 है, तो 2,30,000 आप एज इट इज निर्मला सीतारमण को दे देते हो, तो कितना दे देते हो टोटल? 33,23,750, उतना टैक्स आता है। आप मुझे बताइए, आप 33,23,000 पे करना पसंद करोगे या 33,13,000 पे करना पसंद करोगे? 13,000 पे करना पसंद करोगे ना, तो यहां पे कोई भी मार्जिनल रिलीफ नहीं आ रहा है। इस क्वेश्चन में कोई मार्जिनल रिलीफ नहीं है। आप अगर अपने वाले जो फॉर्मूला था उसके हिसाब से चलते जाइए। आप क्या करेंगे कि यहां पे सबसे पहले आपने टैक्स निकाला, टैक्स निकालने के बाद सरचार्ज 15% आप ऐड कर दीजिए। अब यहां पे आपको क्या लिखने का कि this amount is restricted to, ये अमाउंट रेस्ट्रिक्ट किससे करेगा? टैक्स ऑन 1 करोड़। कि अगर 1 करोड़ का इनकम होता तो टैक्स कितना होता? प्लस एनटीआई माइनस 1 करोड़। तो एक बात बताओ, 1 करोड़ की इनकम पे आपका टैक्स आता 30,93,750 और एक्सेस इनकम कितना है? 2,30,000, तो टोटल हो रहा है 33,23,750। गाइज अपने को विच एवर इज लोअर वाला कंटिन्यू करना है, और जब लोअर वाला कंटिन्यू करोगे तो ऑब्वियसली ऊपर वाला अमाउंट ही यहां पे आ जाएगा 33,13,750। और इस क्वेश्चन में नो मार्जिनल रिलीफ। हाँ लास्ट वाला, ओ सॉरी सॉरी सॉरी, हाँ ये वाला 725 ऐड कर दीजिए हेल्थ एंड एजुकेशन सेस।
टोटल कितना हुआ? Thirty four lakh forty six thousand two seventy four. That is, अगर राउंडेड ऑफ करोगे thirty four lakh forty six thousand and two hundred and seventy है, उतना जो है वो आपका टैक्स आ जाएगा। इसमें कोई भी मार्जिनल रिलीफ नहीं मिल रहा है, there is no marginal relief at all in this particular question. तो सही आंसर कौन से वाले लोगों का था? हाँ, तो 52% जो ये लोग थे, फिर नॉट 52%, 52 लोग थे, इनका आंसर सही है, बाकी का आंसर सबका खोटा खोटा है करके, ठीक है। तो चलिए आप एक बार इसको कॉपी करिए। अब एक बात बताओ, आपकी इनकम अगर लिटिल बिट मोर देन 2 करोड़ होती तो सरचार्ज की रेट चेंज होती? तो यहां पे रेस्ट्रिक्टेड में लिखते टाइम क्या लिखते? टैक्स ऑन 2 करोड़ प्लस एनटीआई माइनस 2 करोड़। अगर आपकी इनकम 5 करोड़ से थोड़ी बहुत ज्यादा होती तो सरचार्ज की रेट चेंज होती, तो यहां पे क्या लिखते? Tax on 5 crore plus NTI minus 5 crore. चलिए मैं 2 करोड़ वाला भी एक क्वेश्चन दूंगा, एक 5 करोड़ वाला भी दूंगा, वो आपको दूंगा, आपको करना है। चलिए पहले एक काम करिए, इस पार्ट को आप कॉपी कर दीजिए यहां से लेके यहां तक। ये वाला कॉपी नहीं भी करोगे तो चलेगा, बट ये भी कॉपी करोगे तो ज्यादा बेटर रहेगा, एटलीस्ट पता चलेगा कि 1 करोड़ पे टैक्स निकाला कैसे है। चलिए फटाफट इसको कॉपी कर दीजिए। हाँ, पेपर में भी ऐसे ही मार्जिनल रिलीफ लिखना है। यस, मोस्टली तो आपको एमसीक्यू आएगा इस कंसेप्ट से, बट अगर आता है तो आपको ऐसे ही मार्जिनल रिलीफ को दर्शाना है। हाँ, एरो देखिए, हाँ एरो देखिए, हाँ तो चलता है एरो, कोई दिक्कत नहीं। एग्जामिनर को ऐसा नहीं लगेगा एरो का मतलब नीचे देखो, वो ऐसे ही दिखेगा बुक में, समझ जाएगा वो, बट आपको लोअर लिखना है, ठीक है, कि मार्जिनल रिलीफ इतना आया। चलिए शिवांगी, अनिकेत, नहीं एमसीक्यू में आया तो आपको रफ में सॉल्व करना है ना, सॉल्व तो करना ही पड़ेगा रफ में, और उसके बाद आपको बताना पड़ेगा कि, क्योंकि एमसीक्यू में दो तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं, या तो पूछेंगे मार्जिनल रिलीफ कितना है, या पूछेंगे नेट टैक्स पेबल कितना है, दो में से एक चीज पूछा जा सकता है। हाँ डन पीपल? चलिए एक क्वेश्चन लिखो। हाँ क्या हुआ? लिख रहे, लिखो बेटा। हाँ क्या लिख रहे हो? लिखे जो खत तुम्हें वो तेरी याद में है। क्या बोलते हैं, हजारों रंग के नजारे बन गए, ऐसे ही कुछ है ना, सितारे बन गए। ओ भाई साहब, गाने लिखने वाले कैसे कैसे गाने लिखते हैं ना। तो क्या, मेरा फेवरेट बीच में गाना था वो कुंडी मत खड़काओ राजा। वो क्या गाना था, कुंडी मत खड़काओ राजा, सीधा अंदर आओ राजा। उसके बाद बोलता मूड बनाओ ताजा ताजा। ठीक है, क्या यार लिख के भी क्या लिखते हैं। हम्म, क्या क्या देख, अगर आपका इनकम यहां वन करोड़ से ज्यादा है थोड़ा बहुत, तो सरचार्ज की रेट दस की जगह पंद्रह हो गई। अगर तेरा वन करोड़ ही इनकम होता तो सरचार्ज लगता या नहीं लगता? लगता ना, टेन परसेंट तो लगता ना। तो इसके लिए मुझे टैक्स ऑन वन करोड़ देखने के लिए इतना टैक्स आता अगर वन करोड़ इनकम होता तो, और वन करोड़ के ऊपर वाला income as it is Nirmala Sitharaman ji को दे दो। तो बेटा इतना अगर आपका ये टैक्स आता वन करोड़ पे, ऊपर वाला इनकम पूरा निर्मला सीतारमण जी को दे देते हो तो इतना हो रहा है, तो इससे तो कम ही लग रहा है नॉर्मल केस में, तो यहां पे कोई मार्जिनल रिलीफ नहीं मिलेगा। लास्ट लेक्चर में थी ना तुम, पक्का यहीं पे थी, दिमाग भी नहीं तो कि दिमाग से मैं उसके पास थी, और ऐसा तो नहीं है ना, नहीं बिल्कुल नहीं, होना भी नहीं चाहिए। चलिए चलिए बोलिए डन। तुम्हारा नाम क्या बेटा? Rituja, Rutuja, Rut, R U T U J, very good. क्या नाम है ना, दो दो यू है एक नाम में। चलो लिखो एग्जाम्पल नंबर सेवन, लिखो miss Rutuja, miss Rutuja age nineteen years, miss Rutuja age nineteen years, having total income of rupees two crore three lakh and twenty thousand. भाई साहब कैसे लिखा जाता है देख लेना, two crore three lakh nineteen thousand. हम गरीबों को लिखना ही नहीं आता, ठीक है। टू करोड़, अच्छा ट्वेंटी थाउजेंड है क्या? हाँ ट्वेंटी थाउजेंड भैया, मेरे को क्या, मैं कंफ्यूज हो जाता हूँ इतना बड़ा अमाउंट देख के ही। तो two crore three lakh and twenty thousand, two crore three lakh and twenty thousand, compute tax liability.
चलिए ट्राई करिए, ट्राई करिए फटाफट,
Seven two eight four double five zero.
आराम से, आराम से, थोड़ा टाइम ले लीजिए बेटा, गलत ना हो जाए फिर बोलोगी चेंज कर दो सर, मैं ना पहले गलत बोल दी थी। हाँ 78 करोड़, 72 लाख
Five.
5। मार्जिनल रिलीफ कुछ आ रहा है या नहीं आ रहा है? आ रहा है, तो मार्जिनल रिलीफ का अमाउंट भी बोल ही दीजिए, मार्जिनल रिलीफ का अमाउंट भी बोल ही दीजिए।
Three lakh eighty one thousand.
3,81,250, 3,81,250।
हम्म, ये आंसर अलग है इससे, सही है। हाँ, seventy one lakh nineteen thousand nine nine ninety zero nine zero, seventy one lakh nineteen thousand zero seven seven double one नहीं है, seven one nine zero nine fifty. Very good. और मार्जिनल रिलीफ कोई है?
इसी में सेवन लाख अमाउंट क्या है? Net tax payable sixty nine lakh seven fifty और मार्जिन रिलीफ। चलिए, कितने लोग still trying, raise your hand, still trying, raise your hand. ठीक है, चलो जल्दी करो फटाफट। ऑनलाइन वाले बच्चों
ये देख ये देख
थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड।
माइनस दस लाख ग्रेटर देन ये प्लस बारह पाँच सौ प्लस एक प्लस वन लाख
थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड।
चलिए जो आंसर आया पहला वाला आंसर वो सही है, ये वाला पहला वाला आंसर है वो सही है और ये दोनों गलत है आंसर। चलिए एक बार मैं एक्सप्लेन कर लेता हूं जिन जिन लोगों का ये आंसर नहीं आया। आंसर आना चाहिए था 72, 84, 550, 381, 250 का मार्जिनल रिलीफ। देखो कैसे ये आंसर आएगा। यहां पे असेसी का इनकम 2 करोड़ 3 लाख 20,000 है, 2 करोड़ से लिटिल बिट ज्यादा है, और जब थोड़ा बहुत ज्यादा होता है तो आपको मार्जिनल रिलीफ देखना पड़ेगा, क्योंकि 2 करोड़ पे सरचार्ज का रेट चेंज हो जाता है। नॉर्मली सरचार्ज का रेट 50 लाख तक का इनकम में नहीं लगता, 50 से लेके 1 करोड़ के बीच 10%, 1 करोड़ से 2 करोड़ के बीच 15%, 2 करोड़ से ऊपर है अप टू 5 करोड़ तो 25% और 5 करोड़ से ऊपर है तो 37%। तो यहां पे 25% सरचार्ज लगेगा। तो पहले तो मैंने 2 करोड़ 3 लाख 20,000 पे टैक्स निकाल दिया, तो जो नॉर्मल टैक्स आया उसके बाद मैंने सरचार्ज ऐड कर दिया 25%, क्योंकि 2 करोड़ से इनकम ज्यादा है, 25% सरचार्ज, ये तुम्हारा टोटल अमाउंट आ गया। अब मैं क्या करूंगा, लिखते टाइम लिखूंगा कि this amount is restricted to tax on 2 crore. अगर 2 करोड़ ही इनकम होती तो टैक्स कितना आता, तो अगर 2 करोड़ इनकम होती तो टैक्स कितना आता, स्लैब रेट से टैक्स निकालते और यहां पे 250 तक कुछ नहीं आता, 250 से 5 लाख 5%, 5 लाख टू 10 लाख 20%, 10 लाख से 2 करोड़ तक 57 लाख, 58 लाख 12,500 टैक्स आता। सरचार्ज लगता, अगर इनकम एग्जैक्टली 2 करोड़ होती तो सरचार्ज लगता, बट 15% की रेट से लगता, तो ऐड कर दो 15%, मतलब इतना टैक्स आता अगर आपकी इनकम 2 करोड़ ही होती तो। तो 2 करोड़ ही होती तो आपका टैक्स इतना आता। आपने गलती कर दी, तीन लाख बीस, बीस हजार रुपया ज्यादा कमा के, थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड आपने ज्यादा कमाया, एज इट इज गवर्नमेंट को दे दो, तो 320 आप एज इट इज गवर्नमेंट को दे देते हो, तो इसकी टोटल होती है seven double zero four three seven five. आपको विच एवर इज लोअर वाला कंटिन्यू करना है तो ऑटोमेटिकली आपको मार्जिनल रिलीफ का अमाउंट मिल जाएगा 3,81,250। ऐड कर दीजिए हेल्थ एंड एजुकेशन सेस, तो आपका लास्ट आंसर आ जाएगा। चलिए जिन लोगों ने कॉपी नहीं किया, मैं 1 मिनट का टाइम देता हूं करके, ठीक है, फटाफट देख लीजिए जो पार्ट आपने कॉपी अभी तक इसमें से नहीं किया, करिए फटाफट। बेटा तुझे तो, ओ, समझ रहा है पक्का ना? देख 2 करोड़ ही इनकम होती तो कितना टैक्स आता, तो उसमें 2 करोड़ इनकम होती तो 15% सरचार्ज तो आता ना वैसा।
दिव्या मंगल, उसमें क्या होता है ना, टू करोड़ के ऊपर वाला इनकम ही पूरा गवर्नमेंट को दे दो, वैसा होता है। हाँ,
रियल लाइफ में नहीं होता
क्या रियल लाइफ में क्यों नहीं होता होगा?
ऊपर की अमाउंट
देना ही पड़ता है, रियल लाइफ में ही होता है ये सब, होता ही है रियल लाइफ में, क्यों नहीं होता?
सर तीन लाख
तो गया तो गया, क्या कर सकते हैं फिर? सरचार्ज ज्यादा लगता तो फिर क्या होता?
सर तीन हजार रुपये सर ब्लैक में नहीं लेते थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड कैश में और बाकी
वेरी गुड बेटा, वेरी गुड। ये बोलती है मैं तो क्या करूंगी, थ्री ट्वेंटी को इनकम को निकाल दूंगी बैंक से, तो पता ही नहीं चलेगा।
एक्चुअली कैश में बाकी
कैश में ले लोगे थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड इनकम, कौन देगा कैश में तुमको? हाँ, जेल में डाल देंगे पकड़ के। चलिए, जिस जिसका आंसर सही आया बहुत अच्छी बात है, जिनका आंसर सही नहीं आया अगले क्वेश्चन में last question of the marginal relief लिखिए, लिखिए, लिखो। Total income, total income of mister हाँ Anant Ambani, total income of mister Anant Ambani is rupees five crore seven lakh thirty thousand. Total income of mister Anant Ambani is five crore seven lakh thirty thousand. Age, अब देखो, देख एक, एक चीज ध्यान रखना हमेशा, जब एज के बारे में कुछ नहीं बोला हुआ अज्यूम करने का नॉर्मल पर्सन है, ठीक है, मतलब सीनियर सिटीजन नहीं मान, ऐसा जबरदस्ती मानने का, we assume that he is a super senior citizen तो पांच लाख का बेसिक नहीं, या कुछ नहीं दे रखा तो उसको रेजिडेंट मानने का, रेजिडेंट मानने का, नॉन रेजिडेंट नहीं मानने का, समझ रहे हो आप? जब कुछ भी किसी के बारे में नहीं दे रखा है तो आपको उसको रेजिडेंट मानने का और नॉर्मल पर्सन मानने का, सीनियर सिटीजन नहीं मानने का, ठीक है। Five crore seven lakh thirty thousand, calculate tax liability, calculate tax liability, ignore section one one five B A C. आप बोलोगे बार बार ये क्यों लिखवा रहे हो इग्नोर सेक्शन, किसी को पता है सेक्शन वन वन फाइव बीएसी क्या होता है? अभी पढ़ेंगे थोड़ी देर में, आज ही पढ़ेंगे थोड़ा। चलिए फटाफट मुझे आंसर और मार्जिनल रिलीफ बता दीजिए, इसका आंसर मैं नहीं कराऊंगा, आप करके बताओगे। तनय बोलता है अनंत अंबानी की एक दिन की इनकम इतनी है, ओ भाई साहब मुझे नहीं पता, मैं तो कैलकुलेट करने में ही तीन बार चक्कर आ जाए मुझे, ई आ जाए कैलकुलेटर में।
One crore ninety two lakh fifty six
एकदम घटिया आंसर है करके, ठीक है, और गलत आंसर और है। कैसे आएगा वन करोड़ जब दो करोड़ इनकम थी तो, तो आ रहा था सिक्सटी सिक्स लाख, अब बंदे की इनकम पांच करोड़ होगी तो सिर्फ वन करोड़, बस। ऐसा ही लॉजिकली गलत आ रहा है। एक बात बता, जब इनकम दो करोड़ थी तो टैक्स आ रहा था सेवेंटी टू लाख, तो इनकम पांच करोड़ से ज्यादा है तो कम से कम डेढ़ करोड़ के ऊपर तो आना चाहिए, अगर प्रोपोर्शनेट भी चले तो ठीक है, आराम से कर लो, हो गया। चलो बताओ आंसर। दो करोड़, अच्छा, अच्छा टू करोड़
Fifteen thousand
two double zero one five two, ये आपका टैक्स आया। और मार्जिनल रिलीफ आ रही है क्या कुछ?
thirteen lakh forty seven thousand five thousand
Thirteen lakh forty seven thousand five. Very good बेटा, वेरी गुड। चलिए ऑनलाइन वालों फटाफट आंसर कर लो, मैं आप लोगों का आंसर का वेट कर रहा हूं। वन करोड़, वन करोड़ तो गलत आंसर है, देखते ही गलत है भाई। पांच करोड़ की इनकम है, तीस परसेंट भी पकड़ता है तो डेढ़ करोड़ से ऊपर ही रहेगा टैक्स। भाई टैक्स रेट ही तीस परसेंट तो होती है, तो कम से कम डेढ़ करोड़ से तो ऊपर ही रहेगा। चेक करो। हाँ, अगर जिन लोगों का हो गया वो ऐसे सॉल्व करो जैसा अपन नॉर्मल सॉल्व करते हैं, टैक्स निकालो, add surcharge, amount restricted to, वो सब करिए। देख लो पे बोर्ड पे आंसर आया वो आ रहा है या नहीं आ रहा है? वो नहीं आ रहा है। अमाउंट बता। वन करोड़ सेम आई नो, वो, वो कुछ अलग बोल रहा है। वन करोड़, हाँ नंबर, हाँ One nine eight, one nine eight six nine two double zero. एक बार खुद ही वापस चेक कर ले, हो सकता है तेरा आंसर चेंज हो जाए। एक बार खुद वापस चेक कर। रोहन, लक्ष्य, भूमिका, मेहर, आशीष, भूमि, हर्षिता, खान साहब, बताइए आंसर। चलिए, लक्ष्य, लक्ष्य भाई, सोमिल। चलिए, कितने लोगों का आंसर फर्स्ट को छोड़ के आ रहा है तो उसके लिए अपन सॉल्व करा दे, नहीं तो फिर सबका आंसर अगर पहले ही आ रहा है तो फिर खत्म। भाई तुम्हारा आंसर गलत आया था या सही था? अभी भी ये तुम्हारा दूसरा वाला ही आंसर आ रहा है। अरे मुर्गे बताना क्या नहीं आ रहा है? अच्छा पहला आंसर तुम्हारा अभी भी नहीं आ रहा है। देखो बड़ा लॉजिकल है, फाइव करोड़ सेवन लाख थर्टी थाउजेंड पे पहले नॉर्मल टैक्स निकाल दो। मुझे बता नॉर्मल टैक्स कितना आया, टैक्स कितना आया सरचार्ज जोड़ने से पहले? स्लैब रेट से टैक्स निकाला, टैक्स कितना आया? फाइव करोड़, फाइव करोड़ एंड सेवन लाख थर्टी थाउजेंड पे टैक्स कितना आया?
वन करोड़ फिफ्टी लैक्स फाइव हंड्रेड, इसमें ऐड किया सरचार्ज थर्टी सेवन परसेंट, तो थर्टी सेवन परसेंट ऐड करने के बाद कितना आया? टू करोड़ फिफ्टी नाइन
Two zero five nine three one double nine
थ्री, मैं ही कर लेता हूं, रहने दो,
nine nine three nine three one double
one five zero three one five double zero plus thirty seven percent, it's comes to two zero five two zero five nine ninety three thousand one fifty five. अब आपने यहां पे लिखा होगा this amount is restricted to tax on five crore plus NTI minus five crore. अगर आपकी इनकम फाइव करोड़ ही होती तो टैक्स कितना आता? तो मुझे बताइए फाइव करोड़ ही अगर आपकी इनकम होती तो आपका टैक्स आता फाइव करोड़ माइनस टेन लाख, तो four crore ninety lakh multiply by thirty percent plus one lakh twelve thousand five hundred. Surcharge लगता है नहीं लगता? लगता। कितना? ट्वेंटी फाइव परसेंट लगता है, तो प्लस ट्वेंटी फाइव परसेंट मैं बोलूं आपका one eighty five one five six two five आता, और एनटीआई माइनस फाइव करोड़ कितना है? सेवन लाख थर्टी थाउजेंड। पूरा निर्मला सीतारमण जी को दे दो, नहीं चाहिए हमको, तो प्लस सेवन लाख थर्टी थाउजेंड, तो आपका हो गया one ninety two forty five six two five. दोनों में से लोअर ले लो, ऑटोमेटिकली मार्जिनल रिलीफ आ गया, और इसमें फिर आप health and education cess add कर लो, health and education cess add कर लो। अरे बोलो डन, बोलो डन। अभी किसी को डाउट है तो पूछ लो भाई, नहीं तो इस कॉन्सेप्ट से बाहर जाते हैं। डन डन डना डन डन। एकलव्य बैच, एकलव्य, हाँ इस बैच का नाम एकलव्य बैच, ठीक है। चलो तुम एकलव्य नहीं, एकलव्य नहीं रखना सर, बैच का नाम रखते हैं। चलो बताओ बैच का नाम क्या रखे? इस बैच का कोई ऐसा नाम सजेस्ट करोगे? इस बैच का नाम तुम जो मेजोरिटी लोग सजेस्ट करेंगे वो रखेंगे, ठीक है। हाँ, छत्रपति बैच, थोड़ा ऐसे वो रिलीजियस हो जाता है वैसा है। आज उनका है ना कुछ बर्थ है, आज छुट्टी भी है क्या बहुत सारे लोगों की? हाँ कॉलेज में छुट्टी है, ओ कॉलेज ऐसे भी जाता कौन है करके, ठीक है।
चलिए, हाँ, एकलव्य बैच बोलते हैं सही है करके, ठीक है, बहुत खास लोग बैच। एक बोलता है चिराग बैच रख लो, एक बोलता है कामयाब बैच रख लो करके, ठीक है। प्रिंस बोलता है मेरे नाम से रख लो, चलो वेरी गुड प्रिंस। चलो एक काम करेंगे, यहां मार्जिनल रिलीफ का कॉन्सेप्ट कंप्लीट करते हैं। एक बार जब कंपनी वाला आएगा, पार्टनरशिप फर्म वाला टैक्स आएगा, तो वहां पे भी मैं मार्जिनल रिलीफ आपको सिखाने वाला हूं, टेंशन ना लो करके, ठीक है। आगे एक बार और आएगा मार्जिनल रिलीफ। चलिए यहां पे आपका अपन ने इंडिविजुअल एचयूएफ के केस में टैक्स पढ़ा, एक बार क्विकली रिवाइज कर देते हैं जो हमने पढ़ा। एक बात बताओ, individual HUF, AOP, BOI, artificial juridical person, इनके केस में टैक्स कैसे लगेगा? नॉर्मली 2,50,000 का बेसिक एग्जेम्पशन, 250 से 5 लाख 5%, 5 लाख टू 10 लाख 20%, मोर देन 10 लाख 30%। सीनियर सिटीजन के केस में up to 3 lakh basic exemption, 3 lakh to 5 lakh 20%, more than 10 lakh 30%। Super senior citizen के केस में अप टू 5 लाख डैश पे डैश 5 लाख टू 10 लाख 20%, मोर देन 10 लाख 30%। सरचार्ज लगेगा, सरचार्ज डिपेंड करेगा आपकी टोटल इनकम है। टोटल इनकम अप टू 50 लाख है तो डैश पे डैश 50 लाख टू 1 करोड़ 10%, 1 करोड़ टू 2 करोड़ 15%, 2 करोड़ टू 5 करोड़ 25%, मोर देन 5 करोड़ 37%। अब एक बात बताओ, आप मुझे बोलोगे सर यार ये स्लैब रेट आपने पढ़ाया है 2,50,000 से 5 लाख वाला वगैरह, बट आजकल ये स्लैब रेट थोड़ी लगता है, हमने तो गूगल पे सर्च किया तो कुछ और ही बता रहा था करके, ठीक है। आपने देखा होगा अगर अपन गूगल पे सर्च करते हैं तो गूगल पे क्या आता है स्लैब रेट करके, तो टैक्स रेट, अगर टैक्स रेट देखते हैं असेसमेंट है 24-25, तो भाई साहब यहां पे तो टैक्स रेट कुछ अलग ही बता रहा है करके, ठीक है। ये वेबसाइट पे मैक्स लाइफ इंश्योरेंस, ये तो कुछ अलग ही बता रहा है। ये बोलता है up to 3 lakh new tax regime और कुछ है, और old tax regime 3 lakh to 5 lakh, इसमें 5% है, उसमें एग्जेम्प्ट है, पता नहीं ये तो कंफ्यूज करने वाला बता रहा है कुछ करके, ठीक है। चलो अपन यहाँ पे चलते हैं, एक और क्लियर टैक्स की वेबसाइट है, उस पर अगर देखते हैं तो सर देखो ना, इस पे तो ऐसा कुछ दे रखा है, एक तो ओल्ड टैक्स रिजीम और एक होता है न्यू टैक्स रिजीम। और न्यू टैक्स रिजीम में बोला है 3 लाख, 3 लाख टू 6 लाख, 6 लाख टू 9 लाख, 9 लाख टू 12 लाख, 12 लाख टू 15 लाख, 15 लाख के ऊपर। सर ये क्या है, ये न्यू टैक्स रिजीम क्या है? आप ये आपने हमको पढ़ाया, ये जो है ये आपने हमको पढ़ाया 250 तक कोई टैक्स नहीं, यहां पे 3 लाख और बीच में वो है नहीं, वो बेसिकली इन्होंने ऐसे ही कैलकुलेट करने के लिए दे रखा है, ठीक है। तो सर एक बात बताओ, हमने तो मार्केट में ये सुना हुआ है कि टैक्स जो लगता है वो उसकी अलग स्लैब रेट होती है, 5%, 10%, 15%, 20%, 30%। तो सर यहां पे तो आपने 5, 20, 30 ही पढ़ा है, तो ये क्या है करके हम बहुत बार ऐसा सुनते हैं मार्केट में कि एक नया टैक्स रिजीम आया है और असेसी के पास ऑप्शन है कि दोनों में से कोई भी एक टैक्स रिजीम से वो टैक्स भर सकता है। तो मैं आज आपको सिखाने वाला हूं कि ये नया टैक्स रिजीम क्या है, जिसको अपन डिफॉल्ट टैक्सेशन रिजीम भी बोलेंगे और सेक्शन 115 बीएसी बोलेंगे। हर जगह मैंने लिखवाते टाइम क्वेश्चन में लिखवाया इग्नोर 115 बीएसी, इग्नोर 115 बीएसी, तो ये क्वेश्चन ही आता है ये 115 बीएसी होता क्या है। तो चलिए एक काम करिए, अगर आपके पास आधे पेज से कम के पेज बचे हैं तो आप नए पेज पे हेडिंग दे दीजिए करके, ठीक है। अगर आपके पास आधे पेज से कम पेज बचे हैं तो आप नए पेज पे हेडिंग दे दीजिए सेक्शन 115 बीएसी, सेक्शन 115 बीएसी। मनीचरण, चलिए मनीचरण इधर देखिए बेटा, हाँ, सेक्शन 115 बीएसी, हेडिंग दीजिए default tax regime, default tax regime, default tax regime for individual slash HUF slash AOP slash BOI slash artificial juridical person. Heading दीजिए default tax regime for individual, default tax regime for individual slash HUF slash AOP slash BOI slash artificial juridical person. लिखिए नेक्स्ट लाइन में, नेक्स्ट लाइन में लिखिए tax rate for individual, tax rate for individual slash HUF slash AOP slash BOI, हाँ हाँ, tax rate for individual slash HUF slash AOP slash BOI slash AJP slash AJP from assessment year 24-25, from assessment year 24-25 R, और उसके बाद नेक्स्ट लाइन में लिखिए total income up to 3 lakh, total income up to 3 lakh है तो बेटा आपकी जो टैक्स रेट रहेगी वो नील है, 3 लाख तक नील है, इसको अपन बोलेंगे बेसिक एग्जेम्पशन।
बेसिक एग्जेम्पशन। उसके बाद total income more than 3 lakh up to 6 lakh 5%। आपकी इनकम 6 लाख से ज्यादा है अप टू 9 लाख तक आपका टैक्स आएगा 10%। उसके बाद 9 लाख से लेके एंड 12 लाख तक 15%, 12 लाख से लेके अप टू 15 लाख 20% एंड 15 लाख से जितना ज्यादा इनकम है उस पे सीधा 30%। चलिए, total income up to 3 lakh पे कोई टैक्स नहीं लगेगा। 3 लाख टू 6 लाख 5%, 6 लाख टू 9 लाख 10%, 9 लाख टू 12 लाख 15%, 12 लाख से 15 लाख 20% और मोर देन 15 लाख 30%। अब क्वेश्चन यहां पे ये आता है कि सर एक बात बताओ, आप यहां पे बोल रहे हो कि यहां बेसिक एग्जेम्पशन इस वाले सेक्शन में बोला है कि individual HUF AOP BOI artificial juridical person के केस में 3 लाख का बेसिक एग्जेम्पशन है। आपको क्या लगता है अगर कोई बंदा सीनियर सिटीजन है या सुपर सीनियर सिटीजन है या रेजिडेंट है या नॉन रेजिडेंट है, सबके केस में 3 लाख ही लगेगा, या फिर अगर कोई सुपर सीनियर सिटीजन है तो यहां पे 5 लाख हो जाएगा? आपको क्या लगता है 3 लाख ही लगेगा या यहां पे 5 लाख हो जाएगा? हाँ, राइट आंसर इज क्या अगर आप इस सेक्शन के हिसाब से टैक्स भरना चाहते हो तो हमेशा ये 3 लाख ही रहेगा, भले नॉर्मल है, सीनियर सिटीजन है, सुपर सीनियर सिटीजन है, उसमें 5 लाख वगैरह कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि इस सेक्शन में लिखा है individual HUF AOP BOI artificial juridical person, भले वो रेजिडेंट हो, नॉन रेजिडेंट हो, भले वो आपका सीनियर सिटीजन हो, सुपर सीनियर सिटीजन हो, उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। तो एक नोट लिखो, इसके नीचे नोट्स लिखो। पहला नोट लिखिए, पहला note, in case of senior citizen and super senior citizen, in case of senior citizen and super senior citizen, in case of senior citizen and super senior citizen, basic exemption limit of 3 lakh, basic exemption limit of rupees 3 lakh only applicable. Basic exemption limit of rupees 3 lakh only applicable. सिर्फ 3 लाख ही मिलेगा सब जगह, भले कोई भी हो। नेक्स्ट नोट नंबर 2 लिखो। This section is applicable in case of resident. This section is applicable in case of resident as well as non-resident. This section is applicable in case of resident or non-resident. अब एक बात समझना, इस सेक्शन में आपको पता है सरचार्ज कैसे लगता है? अप टू 50 लाख तक की इनकम पे नहीं लगता। 50 लाख से ए 1 करोड़ पे सरचार्ज की रेट क्या होती है? 10%। 1 करोड़ टू 2 करोड़, 2 करोड़ टू 5 करोड़ और 5 करोड़ से ऊपर। इस सेक्शन में आपका 37% वाला सरचार्ज कभी नहीं लगेगा। मतलब इनकम कितना भी हो, भले 25 करोड़ हो, 30 करोड़ हो, मैक्सिमम सरचार्ज की लिमिट इसमें 25% ही रहेगी करके, ठीक है। तो आप लिखिए नेक्स्ट लाइन में सरचार्ज, नेक्स्ट लाइन में लिखिए सरचार्ज, और सरचार्ज में आप एक साइड में लिखिए टोटल इनकम अगर अप टू 50 लाख है, total income up to 50 lakh है तो सरचार्ज रेट ऑन टैक्सेस, तो टैक्सेस पे सरचार्ज की रेट नील, कुछ नहीं होगी। अगर 50 लाख से ज्यादा है अप टू 1 करोड़ तो 10%, 1 करोड़ अप टू 2 करोड़ तो 15%, एंड 2 करोड़ से ज्यादा है तो सीधा 25%। यहां पे 37% वाला सरचार्ज ही नहीं है, यहां पे 37% वाला सरचार्ज है ही नहीं। इसके नीचे रेड कलर की पेन से लिख लीजिए क्या surcharge at the rate 37% not applicable here, surcharge at the rate 37% not applicable, और underline the word not applicable, not applicable here. Manav, surcharge at the rate 37% not applicable here. चलिए अब मुझे एक बात बता दीजिए आप। सबसे पहली चीज, कोई भी इंडिविजुअल HUF, AOP, BOI, artificial juridical person है, उसके लिए ये वाला ज्यादा बेनिफिशियल है या जो हमने कल तक जो सीखा कि टू लाख फिफ्टी से लेके फाइव लाख तक five percent, five to ten twenty percent, more than ten सीधा थर्टी परसेंट, वो ज्यादा बेनिफिशियल है या ये ज्यादा बेनिफिशियल है? आपको क्या लगता है कौन सा टैक्स रिजिम ज्यादा बेनिफिशियल है? वन वन फाइव बीएसी या फिर नॉर्मल? उसको अपन बोलेंगे नॉर्मल, या बोलते टाइम ऐसा भी बोल सकते हैं ये न्यू टैक्स रिजीम है, वो ओल्ड है, ठीक है, या फिर वो नॉर्मल है, ये स्पेशल है वन वन फाइव बीएसी। आप मुझे बताइए कितने लोगों को ये लगता है, कितने लोगों को ये लगता है कि वन वन फाइव बीएसी ज्यादा बेनिफिशियल है? Raise your hand. कितने लोगों को ये लगता है कि ये वाला ज्यादा बेनिफिशियल है? चलिए, very good, eighty percent of the crowd. कितने लोगों को ये लगता है अभी तक के नॉलेज के बेसिस पे कि जो नॉर्मल टैक्स रिजिम था वो ज्यादा बेनिफिशियल है? Raise your hand. अभी तक के नॉलेज पे तो इतने परसेंट, मतलब बाकी दस परसेंट भारतीयों को यह लगता है कि सर नॉर्मल टैक्सेशन रिजिम जो आपने कल से पढ़ा रहे हो टू फिफ्टी वगैरह वो, वो ज्यादा बेनिफिशियल है। कैसे, कैसे आपको लगा? हाँ बोला सर कैसे तो पता नहीं, बट हमको ऐसे थोड़ा लाइन से हटने के चलने की आदत है, तो जब उन लोगों ने ज्यादा नहीं है बोला तो हम थोड़े कम में चले जाते हैं। क्यों आपको ये लग रहा है वो वाला ज्यादा बेनिफिशियल है? यहां, यहां ज्यादा स्लैब है तो बेटर है ना उल्टा। हाँ, आपको क्यों लगता है वो ज्यादा बेनिफिशियल है?
सर क्योंकि वो सब पे एप्लीकेबल था, सीनियर सिटीजन पे भी मतलब उनको एक अलग से मिल रहा था कि
सीनियर सिटीजन को अलग से फाइव लाख मिल रहा था,
सीनियर सिटीजन को मतलब मिल रहा था एक बेसिक एग्जम्पशन मिल रहा था, इसमें है कि
इसमें भी तीन लाख बेसिक एग्जेम्पशन है। सीनियर सिटीजन को उसमें भी तीन था, इसमें भी तीन है।
उसमें फाइव लाख तो ऊपर से
सो ऊपर से बताओ
चलो मेरे को ये बताओ कितने,
नॉन रेसिडेंट भी है वो था।
हाँ
ये वाला ज़्यादा बेनिफिशियल है।
चलो कौन, हाँ ये वाला ज्यादा बेनिफिशियल है, क्यों?
ये वाला ज़्यादा क्योंकि इसमें अ, मैंने मतलब कैलकुलेट की अगर सिक्सटीन लाख है इसमें करती हूँ तो कम आ रहा है टैक्स और उसमें करती हूँ तो ज़्यादा आ रहा है, तो अगर नॉर्मल
हाँ हाँ इन्होंने बोला सब लोगों का कहना, अच्छा और किसी को लगता है पुराना वाला ज्यादा बेनिफिशियल था? हाँ बोलिए रीजन। डिडक्शन की बात ही नहीं, हमको पता ही नहीं, मैं तो अभी बोला अब तक के नॉलेज के बेसिस पे, ये वर्ड मैंने बोले थे अब तक के नॉलेज के बेसिस पे कौन सी चीज जो है वो ज्यादा बेनिफिशियल है। तो गाइस अब तक के नॉलेज के बेसिस पे अगर मैं बात करूं तो आपको ये वाला टैक्स रिजिम ज्यादा बेनिफिशियल है अब तक। क्यों? क्योंकि भाई सीधी सी बात है, एक तो बेसिक एग्जेम्पशन उसमें टू फिफ्टी का था, इसमें थ्री लाख का है। और आप स्लैब रेट तो देखिए, यहां छह लाख तक की इनकम पे पांच परसेंट लगता है, फिर उसके बाद छह से नौ लाख पे दस परसेंट ही लग रहा है, नौ से बारह पे पंद्रह परसेंट लग रहा है, बारह लाख से पंद्रह लाख पे बीस परसेंट लग रहा है और पंद्रह लाख के ऊपर तीस परसेंट लग रहा है। आप कोई भी इनकम लेके कैलकुलेट कर लीजिए, हमेशा टैक्स इसमें कम आएगा।
और एक सरचार्ज 37% भी इधर नहीं है करके, क्योंकि अगर मान लो कोई बंदा 10 करोड़ कमाता है तो उधर नॉर्मल में 37% लगेगा, यहां 37% सरचार्ज ही नहीं है, तो मैक्सिमम 25% ही लगेगा। तो हर केस में अभी तक के नॉलेज के बेसिस पे ये 115 बीएसी जो सेक्शन है ये ज्यादा बेनिफिशियल है। क्या है? ज्यादा बेनिफिशियल है। अब आप बोलोगे इस यहां स्लैब रेट को याद कैसे रखें? बड़ा सिंपल है। देखो 3 लाख का बेसिक एग्जेम्पशन है, इनकम में आप 3 लाख 3 लाख 3 लाख जोड़ते जाओ और रेट में आप 5 5% जोड़ते जाओ, लेकिन लास्ट वाला जंप है वो 10% का है। आ गुड मॉर्निंग ओ वाह, ठीक है। तो मैंने क्या बोला कि इनकम में आप 3 लाख 3 लाख जोड़ते जाओ एंड टैक्स में रेट में आप 5% 5% जोड़ते जाओ, लेकिन लास्ट वाला जंप है वो 10% का, ये ध्यान रखना है। और आपको ये ध्यान रखना है कि 15 लाख से ऊपर वाले पे यहां 30% लगता है। तो 3 लाख, 6 लाख, 9 लाख, 12 लाख, 15 लाख, ये तो हो गया स्लैब रेट, ठीक है। और रेट में 0, 5, 10, 15, 20 और 30, ठीक है। ऐसा याद रख के ये स्लैब रेट याद हो जाएगा। अब आप मुझे बोलोगे कि सर ज्यादा बेनिफिशियल ये दिख रहा है तो, तो हर कोई एसएससी फिर यही फॉलो करेगा। भाई सीधी सी बात है, ये जो कल से आप पढ़ा रहे हो, एक लेक्चर खराब कर दिया उसमें, हम तो सर यही फॉलो करेंगे। राइट आंसर इज आप कर सकते हैं, आपके पास चॉइस है, लेकिन मैं बताऊं जैसे जैसे मैं आपको सब्जेक्ट पढ़ाते जाऊंगा, मैं आपको हर टॉपिक में बोलूंगा कि अगर आप 115 बीएसी फॉलो करते हो तो आपको बहुत सारे बेनिफिट है वो सरेंडर करने पड़ते हैं, बहुत सारी आहुतियां देनी पड़ती है, बहुत सारे बलिदान देने पड़ते हैं, और जब बलिदान दोगे तो ये वाला टैक्स रेट आपको मिलेगा। अब आप मुझे बोलोगे क्या क्या बलिदान देने पड़ते हैं? तो जैसे मैं उस दिन बात कर रहा था कि जो आपकी ग्रॉस टोटल इनकम होती है उसमें से डिडक्शन अंडर चैप्टर 6 से लेस होता है, उसके बाद जो बचता है उस पर टैक्स लगता है, तो डिडक्शन का बेनिफिट मिलेगा ही नहीं। अगर आप इसके हिसाब से टैक्स भरते हो, 115 बीएसी के हिसाब से टैक्स भरते हो, तो आपको डिडक्शन के बेनिफिट मिलेंगे नहीं। भले आपने एलआईसी में इन्वेस्ट किया, हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी ली, पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन दिया, राम मंदिर अयोध्या में डोनेशन दिया, उनके डिडक्शन विडक्शन कुछ नहीं मिलेंगे अगर आप ये सेक्शन को फॉलो करते हो। तो देखो, जब आपको बेनिफिट दिया है तो आपसे कुछ बेनिफिट लिए भी है, आपसे कुछ ऐसे रूह कपा देने वाले बेनिफिट लिए है करके, ठीक है, जो आपको नहीं मिलने वाले। और वो कब सीखने को मिलेगा? जैसे जैसे हम हर टॉपिक पढ़ेंगे, एक एक हेड पढ़ाऊंगा, सैलरी में पढ़ाते टाइम बताऊंगा कि देखो इस हेड में ये बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा अगर आप 115 बीएसी लेते हो। हाउस प्रॉपर्टी में आपको ये बेनिफिट नहीं मिलेगा, बिजनेस में आपको ये बेनिफिट नहीं मिलेगा, डिडक्शन में आपको ये बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो जैसे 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 हम आगे पढ़ते जाएंगे आपको बहुत सारे बेनिफिट ऐसे हैं जो आपको नहीं मिलेंगे।
अब आप अगर आईसीआई का मॉड्यूल देखोगे तो 115 बीएससी पहले ही टॉपिक में दे रखी है और उन्होंने सब दे रखा है कि ये ये बेनिफिट नहीं मिलेंगे आपको। अभी अगर वो मैं पढ़ाने जाऊं कि ये ये बेनिफिट नहीं मिलेंगे, आपको समझ में ही नहीं आएगा जब तक वो टॉपिक का नॉलेज ना हो, ठीक है। तो ये जो आपने लिखा है, अब क्वेश्चन यहां पे ये आता है, आपने सरचार्ज तो बताया, हेल्थ एंड एजुकेशन सेस लगेगा, answer is yes, health and education cess आपका 4% लगेगा। तो आप एक और नोट अगले नोट में लिख लीजिए, health and education cess, health and education cess applicable at the rate 4%, health and education cess applicable at the rate 4%, health and education cess applicable at the rate 4%, ठीक है। इसके बाद में एक और बात बताओ, इसके ऊपर लिखा हुआ है डिफॉल्ट टैक्स रिजिम। डिफॉल्ट किसको बोलते हैं? डिफॉल्ट, हाँ अंजलि, डिफॉल्ट टैक्स रिजिम किसको बोलेंगे? डिफॉल्ट, हाँ डिफॉल्ट का मतलब है जैसे आप मोबाइल में होता है डिफॉल्ट फैक्ट्री सेटिंग, मतलब ये पहले से आएगा, अगर आपको चेंज करना है तो चेंज कर सकते हो, ऐसा ही होता है। तो मैं बताऊं, ये जो टैक्सेशन रिजिम है ना, ये डिफॉल्ट है। डिफॉल्ट है मतलब हर आदमी के केस में, हर इंडिविजुअल एचयूएफ, एओपी, बीओ, आर्टिफिशियल जुरिडिकल के केस में ये टैक्स रेट लगेगी। अगर आपको ये नहीं लेना है तो एक फॉर्म भरना पड़ता है। जब आप अपना इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करोगे तब आपको एक फॉर्म भरना पड़ेगा और उस फॉर्म में लिखना पड़ेगा कि हमको 115 बीएसी नहीं चाहिए, हम तो नॉर्मल वाली टैक्स रेट से टैक्स भरना चाहते हैं जो 5%, 20%, 30%, हम उसके नॉर्मल वाले के हिसाब से जाना चाहते हैं, हम इसके हिसाब से नहीं जाना चाहते। तो आपको इस डिफॉल्ट में से बाहर आना पड़ेगा। तो इसको बोला जाता है ऑप्ट आउट किया। क्या किया? Opt out. अगर कुछ नहीं दे रखा तो ये डिफॉल्ट है, ये वाली टैक्स रेट से टैक्स भरना है। बट अगर आप बोलते हो कि ना बाबूजी हमको तो ये टैक्स रेट नहीं चाहिए, हमको तो बहुत सारे डिडक्शन लेने हैं, एग्जेम्पशन लेने हैं, नॉर्मल वाला टैक्स रेट हमारे लिए ज्यादा बेटर है, तो आप इस सेक्शन से ऑप्ट आउट करोगे। क्या करोगे? ऑप्ट आउट, और आप नॉर्मल वाले टैक्स रेट से टैक्स भरोगे। तो ये तुम्हारा डिफॉल्ट है। ये क्या है? तुम्हारा डिफॉल्ट है। अगर भैया इससे बाहर आना है तो उसके लिए आपको क्या भरना पड़ेगा? फॉर्म भरना पड़ेगा। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को बताना पड़ेगा कि हमको इस डिफॉल्ट वाले में नहीं रहना है, हमको नॉर्मल प्रोविजन के हिसाब से जाना है। और नॉर्मल प्रोविजन के हिसाब से आपको जाना है तो आपको इस टैक्सेशन रिजिम से, डिफॉल्ट टैक्सेशन रिजिम से ऑप्ट आउट करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? ऑप्ट आउट, और आपको नॉर्मल वाले में जाना पड़ेगा। You got my point और नॉट? अरे बोलो यस और नो।
चलो अब एक चीज समझना, आप लोग आपकी बुक में जितना आपने लिखा उसके बाद टू साइड को छोड़ दीजिए। टू साइड का मतलब क्या होता है? ऐसे ऐसे वाला एक पेज, ऐसे ऐसे वाला, मतलब ऐसा ऐसा पेज करते हैं ना, ऐसे ऐसे वाला एक पेज, मतलब टू साइड्स हो गई, ठीक है। ऐसे ऐसे वाला एक पेज, टू साइड्स। हाँ चलिए, हाँ क्या हुआ? बोले सर ये क्या बताया आपने करके? भाई टू साइड्स मतलब टू साइड्स, अब मैं टू पेज बोलूंगा तो दिक्कत है, तो मैंने बोला ऐसा ऐसा वाला एक पेज। अरे भाई ये जैसे पेज है, आप इसको ऐसे ऐसे कर सकते हो ना, तो ये एक पेज। अच्छा इसको वन पेज बोलते हैं। ओ बहुत सारे बच्चे समझ नहीं पाते ना, वन पेज का मतलब वन साइड होता है या वन पेज होता है। तो आपने क्या किया, ऐसे ऐसे वाला एक पेज छोड़ दो करके, ठीक है। चलिए, हाँ चलिए, वो जो एक पेज आपने छोड़ा है इसको अपन अभी नहीं भरेंगे, इसको अपन जैसे जैसे टॉपिक पढ़ेंगे वैसे वैसे लिखते जाएंगे कि 115 बीएसी में क्या क्या बेनिफिट नहीं मिलते, क्या क्या बेनिफिट नहीं मिलते। चलिए अब एक काम करिए, एक हेडिंग दे दीजिए, वो ऐसे ऐसे वाला एक पेज छोड़ने के बाद, ऐसे ऐसे वाला एक पेज छोड़ने के बाद एक हेडिंग दे दीजिए, दैट इज द सेक्शन, एक सेक्शन लिखिए 87A करके, और 87A में लिखिए rebate for resident individual, rebate for resident individual, rebate for resident individual, rebate for resident individual. अब मुझे एक बात बताओ, आप में से किसी ने क्या सुना हुआ है कि इतनी इनकम कमाते हो तो टैक्स नहीं लगता? क्या सुना है आपने? हाँ, क्या सुना है कि भाई आप इतनी इनकम कमाओगे तो आपको कोई टैक्स नहीं लगेगा? कोई बोल रहा है 5 लाख और कोई बोल रहा है 7 लाख, कोई बोल रहा है 5 लाख, कोई बोल रहा है 7 लाख। कि 5 लाख तक की इनकम कमाएंगे हम तो उस पर कोई टैक्स नहीं लगता। तो पहले हम 5 लाख वालों का ध्यान दे देते हैं, ठीक है। उसके बाद 7 लाख वालों पे भी आएंगे कि 7 लाख वाले सही है या 5 लाख वाले सही है। देखो आपने ये सुना मार्केट में कि अगर 5 लाख तक की इनकम कमाते हैं तो बाबूजी कोई भी टैक्स नहीं लगता आपको, there is no tax at all अगर आप 5 लाख रुपए तक कमाते हैं। अब आप बोलोगे सर ऐसा कहां पढ़ाया, आप तो अभी तक क्या पढ़ाते जा रहे हो पता है, आप तो अभी तक यही पढ़ाते जा रहे हो कि 250 तक कोई टैक्स नहीं लगता, 250 से 5 लाख 5%, 5 लाख टू 10 लाख 20%, और डिफॉल्ट टैक्सेशन रिजीम में 3 लाख तक टैक्स नहीं लगता, उसके ऊपर तो टैक्स लग रहा है।
तो फिर आप ऐसा क्यों बोल रहे हो कि 5 लाख तक इनकम कमाते हैं तो कोई भी टैक्स नहीं लगता? ऐसा कैसे हो गया? आप ऐसा कहां पढ़ा है सर? अभी तक आपने ये पढ़ाया, 2 दिन से पढ़ा रहे हो, कल से आप यही टैक्स रेट पढ़ा रहे हो, उसमें हर जगह तो आप बताते थे 250 से फाइव, 250 से 5 लाख, 5%, 5 लाख टू 10 लाख, 20%, मोर देन 10 लाख, 30%। तो यहां तो सर बेसिक एग्जेम्पशन 250 का था, यहां पे basic exemption new taxation regime 115 BAC में जो है वो 3 लाख का है। तो फिर आप ऐसे कैसे बोल रहे हो कि आप 5 लाख तक इनकम कमाओ कोई टैक्स नहीं लगेगा? गवर्नमेंट ने क्या किया है कि एक रिबेट दी है 87 ए की, और ये रिबेट उन लोगों को मिलेगी जिनका इनकम अप टू 5 लाख है। अब आप बोलोगे ये रिबेट कैसे मिलेगा, कितना मिलेगा, तो आप इधर ध्यान देना। लॉ मेकर्स बोलते हैं, अभी चाहिए तो मत लिखो, कि for resident individual, for resident individual, जो रेजिडेंट इंडिविजुअल है, अगर इनका income having total income, total income मतलब आपका जो टोटल इनकम है, पांचों हेड का टोटल माइनस डिडक्शन, अगर वो अप टू 5 लाख है, मींस 5 लाख से ज्यादा है ही नहीं, अप टू 5 लाख तक है, एकदम गरीब हो, अप टू 5 लाख है, तो आपको एक रिबेट मिलेगा, आपको एक रिबेट मिलेगा, रिबेट फ्रॉम टैक्स, टैक्स में से रिबेट मिलेगा। और रिबेट कितना मिलेगा पता है? जो भी आपका टैक्स का अमाउंट है, टैक्स का अमाउंट है या 12,500 which ever is lower, इन दोनों में से जो लोअर वाला अमाउंट होगा वो लोअर अमाउंट आपको रिबेट मिल जाएगा। कुछ एग्जाम्पल लेते हैं, समझने की कोशिश करिए। इधर देखिए सब लोग, जैसे अपन एक एग्जाम्पल लेते हैं, एक बंदा है जिसका नाम है मिस्टर राघव, एक बंदा है जिसका नाम है मिस्टर राघव। मान लो इसका टोटल इनकम जो है वो टोटल इनकम 4,40,000 ही है, बस, इससे ज्यादा नहीं है, 4,40,000 है बस। अब आप मुझे बताओ 4,40,000 पे टैक्स कितना आएगा? नॉर्मल टैक्सेशन रिजीम, डिफॉल्ट 115 बीएससी नहीं, नॉर्मल वाले में कैसा टैक्स आएगा? तो मैं बोलूं अप टू 2,50,000 पे डैश पे डैश, हाँ, अप टू 2,50,000 डैश पे dash, more than 2,50,000 up to सीधा कितना है फोर लाख, 4,40,000, कितना आ जाएगा? 5%। कितना आया?
9500। तो ये टैक्स आपका हो गया 9500। अब एक बात समझना, health and education cess add करने से पहले आपको ये रिबेट मिलेगी, बट ये जो रिबेट है 87A की, ये उन्हीं लोगों को मिलती है जो पहली कंडीशन रेजिडेंट इंडिविजुअल होने चाहिए एंड दूसरी कंडीशन उनकी इनकम है वो अप टू 5 लाख होनी चाहिए। मतलब रेजिडेंट इंडिविजुअल एंड उनकी इनकम अप टू 5 लाख। तो क्या इसके केस में राघव रेजिडेंट इंडिविजुअल है? आंसर इज यस। और उसकी इनकम 5 लाख से ज्यादा है क्या? नहीं, अप टू 5 लाख है करके, ठीक है, तो इसको रिबेट मिलेगा। और ये रिबेट आपको ऐड करनी पड़ती, ये रिबेट आपको लेस करनी पड़ती है before adding health and education cess. तो आप एक काम करिए, इसमें से सीधा ले लीजिए रिबेट अंडर सेक्शन 87A, और ये 87A का रिबेट कितना रहेगा? जो भी आपका टैक्स का अमाउंट है, तो टैक्स का अमाउंट 9500 and guys 12,500, lower comes to the 9500, तो 9500 का रिबेट मिल गया, आपको कोई भी टैक्स नहीं लगेगा, आपको कुछ भी टैक्स नहीं लगेगा। अगर इसका इनकम जो है वो 4,40,000 है तो कोई टैक्स नहीं लगेगा। तो जिन जिन लोगों ने बोला कि हमने सर सुना हुआ है कि अगर 5 लाख तक ही कमाते हो आप, एकदम गरीब हो, 5 लाख तक ही कमाते हो, तो आपको जो कोई भी टैक्स नहीं भरना, ड्यू टू दिस रिबेट आपको रिबेट मिल जाएगा। तो देखो वापस बोल रहा हूं, ये जो रिबेट किसको मिलती है? ये रिबेट मिलती है रेजिडेंट इंडिविजुअल को जिनका इनकम अप टू 5 लाख है, इनकम 5 लाख से ज्यादा नहीं है। ये रिबेट मिलेगा कितना? जो टैक्स का अमाउंट आता है और 12,500 विच एवर इज लोअर है उतने का रिबेट मिल जाएगा। यहां पे 4,40,000 का इनकम है तो 5 लाख से ज्यादा नहीं है, रेजिडेंट इंडिविजुअल है, तो रिबेट मिलेगा जो टैक्स आया 9,500 और 12,500 लोअर, तो यहां पे बेटा कोई भी टैक्स नहीं आएगा। अगर मान लो इस बंदे का इनकम एग्जैक्टली 5 लाख होता तो क्या होता? 5 लाख होता तो टैक्स कितना आता? 12,500 आता। हाँ भाई, तो रिबेट कितना मिलता? 12,500, तो भी कोई टैक्स नहीं आता, क्योंकि बेटा अगर आपका 12,500 है तो यहां 12,500 का आपको रिबेट मिल जाएगा। अरे बोलो यस और नो, यस और नो। चलो अब एक और बात बताओ, अगर मान लो किसी पर्सन का इनकम, किसी पर्सन, एक बंदा है जैसे मिस्टर राजू, राजू है और वो रेजिडेंट भी है, और उसकी टोटल इनकम जो है वो मान लो फाइव लाख फाइव थाउजेंड है, फाइव लाख फाइव थाउजेंड है, इनकम कितनी है? फाइव लाख फाइव थाउजेंड। अब आप उस पर टैक्स निकालो नॉर्मल टैक्सेशन रिजिम से, तो देखो अप टू टू लाख फिफ्टी थाउजेंड डैश पे डैश, हाँ टू लाख फिफ्टी थाउजेंड से लेके एंड फाइव लाख फाइव परसेंट कितना? ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड, और आपका फाइव लाख से लेके अप टू फाइव लाख फाइव थाउजेंड कितना आया? Twenty percent. So twenty percent comes to one thousand, कितना हो गया? तेरह पांच सौ। अब क्वेश्चन ये आता है कि क्या रिबेट मिलेगा या नहीं मिलेगा? क्या रिबेट मिलेगा बारह हजार पांच सौ का कि नहीं मिलेगा? रिबेट मिलेगा या नहीं मिलेगा? क्योंकि रेजिडेंट इंडिविजुअल अगर आपका इनकम अप टू फाइव लाख है तो ये रिबेट मिलेगा। यहां फाइव लाख से ज्यादा है तो जब फाइव लाख से ज्यादा है तो गाइज यहां पे कोई भी रिबेट नहीं मिलेगा, no rebate under section 87A का रिबेट नहीं मिलेगा। तो यही 13,500 आ गया। अब इसमें ऐड कर दो health and education cess at the rate four percent, तो फोर परसेंट कितना आता है? फाइव कितना? फोर्टीन थाउजेंड फोर्टी, इतना आएगा नेट टैक्स पेबल। आप बोलोगे सर यहां तो गलत हो रहा है। गलत क्यों हो रहा है? हमने गलती कर दी कि पांच हजार की इनकम ज्यादा कमाई और वो पांच हजार की इनकम की वजह से हमारा टैक्स कितना आ रहा है? फोर्टीन थाउजेंड जीरो फोर्टी। सर यहां कोई मार्जिनल रिलीफ का कॉन्सेप्ट है क्या? आंसर इज नो, यहां पे कोई मार्जिनल रिलीफ नहीं है। मतलब यहां तो असेसी का मोए मोए हो गया, क्योंकि असेसी ने यहां पे पांच लाख पांच हजार कमा लिया, पांच हजार ज्यादा कमा लिया, और पांच हजार की वजह से उसका टैक्स कितना आया? फोर्टीन थाउजेंड फोर्टी आ गया। असेसी का बेचारे का यहां पे मोए मोए हो गया और यहां पे पांच हजार ज्यादा कमाया, उसकी वजह से इतना टैक्स आ गया। तो हम लोग क्या बोलते हैं असेसी को कि भाई इनकम जबरदस्ती पांच लाख तक ही रख, दो चार हजार अगर तूने एक रुपया ज्यादा कमा लिया, मतलब देखो एक रुपया ज्यादा कमाया तो तो फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि अगर चार रुपए तक होगा तो तो राउंडेड ऑफ लोअर में हो जाएगा ना, तो इनकम पांच लाख ही आएगा। बट पांच लाख छह रुपए अगर तूने कमा लिए या उससे ज्यादा कमाया तो ये रिबेट नहीं मिलेगा और तुझे टैक्स लग जाएगा, तेरे साथ मोए मोए हो सकता है। तो हम हमेशा बोलते हैं हमारे असेसी को, क्लाइंट को, कि किसी का इनकम थोड़ा बहुत ज्यादा आ रहा है, हजार दो हजार, हम बोलते हैं तू पॉलिटिकल पार्टी को डोनेट कर दे, तो डोनेशन देगा तो तुझे डिडक्शन मिल जाएगी और टोटल इनकम 5 लाख तक ही रहेगी और तुझे कोई टैक्स नहीं लगेगा। तो आपको भी ध्यान रखना है कि घर वालों के मम्मी पापा की इनकम है, रेस्ट्रिक्ट करना है 5 लाख तक, ठीक है। और 5 लाख से थोड़ा बहुत अगर देखो, अगर पापा की इनकम है ही 2 करोड़ तो बोलना हाँ, खुश रहो करके, ठीक है, तुम रिबेट के लायक हो भी नहीं, ऐसे भी रिबेट के लायक वो वाले लोग हैं जो बेचारे गरीब है, उनकी इनकम 5 लाख तक ही है, उनको ये रिबेट मिलेगा। You got my point और नॉट? अब आप मुझे ये बोलोगे कि सर एक बात बताओ, ये जो रिबेट है, ये रिबेट मैं ऐसा क्यों लिखा कि आपका टोटल इनकम अप टू 5 लाख है तो रिबेट मिलेगा टैक्स अमाउंट ऑफ 12,500 which ever is lower. ऐसा क्यों लिखा? ऐसा भी तो लिख सकते थे ना कि अगर आपका इनकम अप टू 5 लाख है तो आपको कोई टैक्स नहीं लगेगा। ये फिर बताने का क्या जरूरत है कि टैक्स अमाउंट ऑफ 12,500? आप बोलोगे सर टैक्स अमाउंट तो हमेशा 12,500 या उससे कम ही तो आएगा। समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूं? क्यों ऐसा लिखा करके, ठीक है, ऐसा क्यों लिखा कि टैक्स अमाउंट ऑफ 12,500 which ever is lower? Sir ऐसा भी, ऐसा क्यों लिखा? What is the need of that? ऐसा क्यों लिखा? कोई मुझे बता सकता है ऐसा क्यों लिखा होगा? टोटल इनकम हर बार, हाँ तो अच्छी बात है, अगर 5 लाख तक है ऐसा लिखना चाहिए ना था कि resident individual having total income up to 5 lakh no need to pay tax, या rebate is available tax amount, why they have put it this restriction of 12,500? हाँ
प्लस हो जाता
सर,
हम्म
अगर वो लोअर नहीं डालेंगे और मान लो जैसा वो राघव वाला केस था वैसा हो गया, तो टैक्स लायबिलिटी माइनस में जाएगी तो रिफंड देना पड़ सकता है जो उसके काम का नहीं है, जो नुकसान हुआ उसके पार्टी को।
नहीं नहीं मैं समझा, वापस बोल, वापस बोल, वापस बोल।
मान लो राघव का केस,
अगर ये 12,500 का कैप नहीं डालते,
तो उसमें 9,500 का रिबेट मिलना चाहिए था, लेकिन 12,500 हो जाएगा।
अच्छा इन्होंने ये बोला, इनका भी लॉजिक सही है, ये बोले कि सर ये 12,500 सिर्फ ऐसा लिखते कि suppose resident individual having total income up to 5 lakh तो रिबेट इज अवेलेबल 12,500, तो लोग रिफंड मांग लेते क्योंकि तुम्हारी इनकम जीरो है तो तुम्हारा टैक्स जीरो, रिबेट 12,500, तो 12,500 गवर्नमेंट को बोलो वापस दो। तो इसके लिए उन्होंने लिखा है कि जो टैक्स आता है और 12,500 विच एवर इज लोअर। मेरा क्वेश्चन दूसरा था, मेरा क्वेश्चन ये था कि भाई ऐसा क्यों लिखा, ये 12,500 की कैपिंग क्यों डाली? सीधा ऐसे लिख लेते ना कि if resident individual having total income up to 5 lakh then whatever tax amount that is your rebate. हाँ बोलो। हाँ इसमें क्या होता है, ये ऐसा डालने के पीछे का रीजन ये है कि देखो कुछ इनकम ऐसी होती है ना जिसपे स्पेशल रेट से टैक्स लगता है, कुछ इन, कुछ इनकम ऐसी होती है जिसपे स्पेशल रेट से टैक्स लगता है और सीधा 30% टैक्स लगता है। जैसे मान लो एक बंदा है, एक एग्जांपल लेते हैं करके, ठीक है, एक बंदा है जिसका नाम है मिस्टर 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 बाजीगर, पता नहीं बाजीगर का स्पेलिंग ये होता है नहीं, ठीक है, बाजीगर। अब ये बंदा है, इसने लॉटरी लगाई, ठीक है, और इसको लॉटरी से इनकम हो गई 4 लाख की। किससे इनकम हो गई? लॉटरी से। और ये रेजिडेंट इंडिविजुअल है, लॉटरी का इनकम 4 लाख है और कोई इनकम नहीं है इसका, है ही नहीं कोई इनकम। अब मैं आपको आगे जाके बताऊंगा कि लॉटरी की इनकम पे टैक्स जो लगता है ना वो सीधा 30% से लगता है, और इसके सामने कोई बेसिक एग्जेम्पशन 2,50,000 वगैरह नहीं मिलता, तो सीधा 30% टैक्स लगता है, कोई स्लैब रेट वगैरह नहीं, कुछ भी नहीं मिलता, बेसिक एग्जेम्पशन नहीं मिलता। तो आप मुझे बताइए इसका टैक्स कितना आता है? कितना? वन लाख, 1,20,000। अब बेटा इसको रिबेट मिलेगा? आंसर इज यस, ये 87A का रिबेट मिलेगा, क्योंकि 87A में ये बोला है कि अगर कोई रेजिडेंट इंडिविजुअल है जिसका इनकम अप टू 5 लाख है तो ये रिबेट मिलेगा। अब एक बात बताओ, यहां रेजिडेंट इंडिविजुअल है बाजीगर, आंसर इज यस। इनकम आपका 5 लाख से ज्यादा नहीं है, आंसर इज यस, तो रिबेट मिलेगा। बट बेटा यहां रिबेट इसको कितना मिलेगा पता है? सिर्फ टैक्स अमाउंट और 12,500 विच एवर इज लोअर, तो सिर्फ 12,500 का रिबेट मिलेगा। इसके लिए ऐसा 12,500 का कैपिंग डाला है, नहीं तो फिर ये पूरा एक बीस का रिबेट ले लेगा। अगर ऐसा लिखा होता कि इंडिविजुअल की इनकम 5 लाख तक है तो कोई भी टैक्स नहीं लगेगा, तो भैया ये जो लोग हैं जो ड्रीम इलेवन लगाते हैं वगैरह, इनकी तो विनिंग की इनकम होती है। अब ये भी बोलेंगे 5 लाख तक पूरे साल में कमाओ, कोई टैक्स नहीं भरना क्योंकि रिबेट मिल जाएगा। बट भैया तुम पे टैक्स ही 30% से लगता है, तुमको बेसिक एग्जेम्पशन नहीं मिलता, तो तुमको हम सिर्फ 12,500 तक का ही रिबेट देंगे और बाकी का यहाँ 1,07,500 plus health and education cess उतना टैक्स भरना पड़ेगा। अरे बोलो समझा कि नहीं समझा? तो देखो एक रिबेट होती है 87A की, बोलो 87A की, ये रिबेट किसको मिलेगी? Only resident individual. Total income कितना होना चाहिए? अप टू 5 लाख। रिबेट कितना मिलेगा? जो टैक्स अमाउंट है एंड 12,500 which ever is lower. But अगर मान लो 5 लाख से एक भी रुपया ज्यादा हो गया तो ये रिबेट नहीं मिलेगा। यहां पे मार्जिनल रिलीफ का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। You got my point और नॉट? यस और नो? लिखो, ये हेडिंग दे दिया था आपने रिबेट फॉर रेजिडेंट इंडिविजुअल, उसमें लिखो for resident individual, for resident individual having total income up to 5 lakh. हाँ
ये डिफॉल्ट।
और रुको, एक मैं आ रहा हूं उस पे आ रहा हूं। 115 बीएससी में क्या होगा, मैं आ रहा हूं उस पर, ठीक है, रुक जाओ। ये नॉर्मल वाले के केस में for resident individual having total income up to 5 lakh rebate from tax is tax amount और 12,500 whichever is lower. यशो प्रिया रुक जाओ बेटा, प्रिया, एंजल प्रिया, एंजल प्रिया, एंजल प्रिया बहुत फेमस हुई थी ना बीच में, एक तो वो फेमस हुई थी और एक नोट पे जो नाम लिखा आता था वो किसका आता था? उसने लिखा था कि मैं सोनम बेवफा है वो ना, ओ भाई साहब सोनम बेवफा फेमस हुई थी। चलिए, for resident individual having total income of 5 lakh, तो ये रिबेट होगा, ठीक है, लिखा है इतना। इसके नीचे नोट लिखो, इसके नीचे नोट्स लिखो। नोट में पहला नोट लिखो, rebate available before health and education cess, rebate available, Rahul Tiwari ji, rebate available before health and education cess. And दूसरा लिखो, this rebate, this rebate is available against, this rebate is available against tax on any type of income. This rebate is available against tax on any type of income, tax on any type of income other than, other than LTCG under section 112A, other than LTCG under section 112A. ये क्या होता है, ये नोट आपको सेकंड वाला अभी समझ में नहीं आएगा, आप छोड़ देना। This rebate is available against tax on any type of income, tax on any type of income other than LTCG under section 112A। अब आप बोलोगे देखो ये रिबेट कोई भी टाइप का इनकम हो, विनिंग हो, लॉटरी हो, क्रिप्टो करेंसी, सबके सामने मिलता है, सिर्फ एक इनकम के सामने नहीं मिलता। LTCG 112A ये क्या होता है, शेयर मार्केट से लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन। मैं आपको आगे जाके समझाऊंगा, आप अभी इस नोट को भले आप छोड़ देना करके, ठीक है। चलिए अब एक बात समझना आप लोग, आप लोगों को कंपाइलर कितने लोगों के पास है? चलो ऑलमोस्ट लोगों के पास है, नहीं है कोई बात नहीं करके, ठीक है। ट्राई करिए कल तक आपके पास कंपाइलर होना चाहिए। अब एक बात समझना, हम कंपाइलर से क्वेश्चन करेंगे तो क्वेश्चन कैसे करेंगे उसका मैं एक आपको आउटलाइन दे रहा हूं कि हमेशा हमारा एक सिस्टम कैसे चलेगा क्लास में। जैसे मान लो ये क्वेश्चन नंबर थर्ड है, इस क्वेश्चन नंबर थर्ड को अपन कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड बोलता है कि मिस्टर राघव, एज 26 ईयर की एज है उसकी, रेजिडेंट इन इंडिया है, has a total income of 4,40,000, उसका 4,40,000 का इनकम है, comprising of his salary income and interest on bank FD, उसका इंटरेस्ट सैलरी का इनकम है। Compute his tax liability for the assessment at 24-25, assuming assessee exercise to option of shifting out of default taxation regime.
Under section 115 BAC means 115 BAC वो नहीं ले रहा है, नॉर्मल वाले में जा रहा है। तो नॉर्मल वाले में जा रहा है, आपको इस पे टैक्स निकालना है। तो एक बात समझना, आप लोग हमेशा क्या करेंगे, जैसे ये क्वेश्चन है तो इस क्वेश्चन का जिस पेज पे आप सॉल्यूशन कर रहे हैं, इस क्वेश्चन के पास में आप पेज नंबर लिखेंगे अपनी नोटबुक का। मतलब जैसे नोटबुक में आप पेज नंबर 27 पे है एग्जांपल के लिए, तो आप लिखेंगे यहां पे पेज नंबर 27 करके। और वही जब आप नोटबुक में क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो नोटबुक में आप क्रॉस रेफरेंसिंग देंगे टेक्स्ट बुक का। टेक्स्ट बुक में ये पेज नंबर 1 पे दे रखा है क्वेश्चन, तो टेक्स्ट बुक में जब अपन इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करते टाइम, जैसे मान लो ये वाला क्वेश्चन है मिस्टर राघव वाला, 4,40,000 का आपको इनकम पे टैक्स निकालने के लिए बोला है, तो जब हम हमारी नोटबुक में लिखेंगे तो नोटबुक में ये लिखेंगे क्वेश्चन नंबर 3 पेज नंबर 1, ऐसा लिखेंगे आप नोटबुक में। और टेक्स्ट बुक में आप लिखेंगे कि नोटबुक के कौन से पेज पे ये क्वेश्चन किया है। तो आप जब रिवाइज करेंगे आपके लिए बहुत इजी हो जाएगा ढूंढना कि इस क्वेश्चन का आंसर कहां है, इस क्वेश्चन का आंसर कहां है, इस क्वेश्चन का आंसर कहां है। तो ये आपको फॉलो करना ही पड़ेगा। नोटबुक में लिखेंगे टेक्स्ट बुक का क्वेश्चन नंबर और वहां पेज नंबर, और टेक्स्ट बुक के पास में लिखेंगे कि नोटबुक के कौन से पेज पे इस क्वेश्चन को हमने सॉल्व किया है करके, ठीक है। चलिए एक काम करिए, ये सॉल्यूशन लिखिए आप वो क्वेश्चन का 4,40,000 वाले का। तो आप यहां आपकी अगर आपके पास टेक्स्ट बुक है तो टेक्स्ट बुक के पास में लिख लीजिए यहां पे आपका नोटबुक का पेज नंबर, बट नोटबुक में अभी तक आपने अगर पेज नंबर नहीं डाले हैं कोई दिक्कत नहीं, आप जब डालोगे तब लिख लेना क्वेश्चन नंबर 3 के पास में नोटबुक का पेज नंबर। एंड गाइस यहां पे, यहां पे फिर आप नोटबुक में लिखेंगे ये वाला सॉल्यूशन। चलिए कॉपी करिए। एकलव्य बोलता है मेरी बुक कोलकाता पहुंचा दी गई हरियाणा की जगह, वेरी गुड। यहां हेल्थ एंड एजुकेशन सेस नहीं आएगा ना क्योंकि पूरा रिबेट मिल गया। चलो इसको कॉपी किया आपने, हाँ कुछ भी नहीं, टैक्स लगेगा ही नहीं, कुछ भी नहीं होगा, बस रिबेट मिल गया बस। चलो बोलो डन। कितने लोग still writing, raise your hand. Very good बेटा, वेरी गुड, लिखो। हाँ हाँ भाई, अरे जतीन रुक जा। हाँ चलिए बोलो डन डन। एक क्वेश्चन लिखो, एक और छोटू सा, छोटू सा लिखो। Mister Raju, mister Raju resident individual, mister Raju, mister Raju resident individual having total income, having total income of five lakh five thousand, having total income of five lakh five thousand, having total income of five lakh five thousand, five lakh five thousand कैसे लिखते हैं पता है ना, five zero five triple zero, हाँ five lakh five thousand. Calculate tax liability, calculate tax liability, ignore one one five B A C, ignore one one five B A C, ignore one one five B A C. चलो कॉपी मारो जो बोर्ड पे दिख रहा है, राजू वाला, मिस्टर राजू वाला, वो कॉपी मारो। इसमें रिबेट नहीं मिलेगा एटी सेवन ए का, इसमें रिबेट नहीं मिलेगा। चिराग भाई रिबेट, तिवारी जी, तिवारी जी, तिवारी जी, कॉपी करिए, कॉपी करिए फटाफट। और ये no rebate under section 87 A है ना, इसको आप थोड़ा ऐसा हाईलाइट करके लिख लीजिए कि इसमें नहीं मिला रिबेट, क्योंकि टोटल इनकम मोर देन 5 लाख है। एक रुपया भी ज्यादा हो, नहीं एक रुपया नहीं, 6 रुपया ज्यादा हो, 5 रुपया ज्यादा हो, तो भैया आपको रिबेट नहीं मिलेगा।
हाँ भाई,
तो पॉलिटिकल पार्टी को आपने बोला डोनेट कर सकते हैं।
पॉलिटिकल पार्टी को डोनेट कर सकते हैं।
फॉर एग्जांपल फाइव लाख इलेवन रुपीज आ गया तो इलेवन रुपीज डोनेट कर सकते हैं।
सॉरी,
पॉलिटिकल पार्टी को मतलब डोनेशन का कोई लिमिट होगा या
नहीं नहीं, कितना भी कर सकते, घर बार बेच के पॉलिटिकल पार्टी को सब डोनेट कर सकते हैं।
नहीं सर, फॉर एग्जांपल फाइव लाख इलेवन
अगर फ-, आपको मान लो आपने डोनेशन, आपकी इनकम 5 लाख की है, आप डोनेशन इनकम में से कर रहे हो या कोई और से उधार लाके कर रहे हो? भाई अगर आप 5 लाख तक करोगे, फाइव लाख फाइव थाउजेंड पूरा फाइव लाख फाइव थाउजेंड का डिडक्शन, कोई टैक्स नहीं लगेगा। बट कोई क्यों करेगा इतना करके, ठीक है।
मैं कह रहा हूँ कि फाइव लाख इलेवन रुपीज आ गए।
फाइव लाख इलेवन रुपीज आ गए तो आप सिर्फ इलेवन रुपीज करना चाहते हो, हाँ तो क-, इलेवन भी क्यों करते हो आप, सिर्फ 6 रुपया ही करो, 6-7 रुपया करो तो फाइव लाख फोर आएगा, फोर रुपीज, तो 4 से लोअर राउंडेड ऑफ हो जाएगा 5 लाख, और फिर आपको रिबेट मिल जाएगा। वेरी गुड। तो ये बोला कि हम पॉलिटिकल पार्टी को इतने ही तो कम भी तो कर सक-, कर सकते हो। बीजेपी की वेबसाइट पे जाने का, यूपीआई से पेमेंट करने का हो जाएगा, ठीक है। बीजेपी, कांग्रेस, आम आदमी पार्टी, समाजवादी पार्टी, जो आपको अच्छा लगे, ठीक है, मन से दिल से जो अच्छा लगे आपको।
होता है ना सर?
हाँ वेबसाइट पे जाके डोनेशन होता है ना,
फिर हमको रिबेट मिल जाएगी।
हाँ आपको जिसके लिए चाहिए आप कर सकते हो, ठीक है। चलो बोलो डन, बोलो डन। अभी तक मैंने आपको 87 ए का रिबेट पढ़ाया नॉर्मल केस में, बट अगर 115 बीएससी है तो ये रिबेट कैसे मिलेगा, क्या मिलेगा, वो मैं आपको ब्रेक के बाद बताता हूं। तो अभी अपन लेंगे दस, सॉरी, 15 मिनट का ब्रेक, और 15 मिनट के बाद ब्रेक के बाद कंटिन्यू करेंगे। तब तक यहाँ पे आपको डिस्प्ले में वो मैं डाल रहा हूं क्यूआर कोड, तो वो क्यूआर कोड को आप स्कैन करके और वो Telegram का ग्रुप है वो आप ज्वाइन कर सकते हैं, ऑफलाइन ऑनलाइन सबके लिए, ठीक है। तो उसमें हर दिन का क्लास नोट आएगा, हर दिन का ये भी आएगा, आपस में आप डिस्कशन कर सकते हो, बट लिजिटिमेट डिस्कशन होना चाहिए, नहीं तो हमने दो लोगों को रख रखा है वो सीधा आपको भगा देंगे वहां से। मैंने स्ट्रीमिंग ऑफ किया है।
Hello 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 hello, good morning good morning good morning. ठीक है, चलिए वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। आप लोगों का ब्रेक हो गया, ब्रेक के बाद वापस से आपका स्वागत है। तो ब्रेक के बाद आपका वापस से स्वागत है। Good morning good morning good morning. हाँ जी, चलिए ऑनलाइन वाले बच्चों, मनीचरण सावन, मैंने क्या खाया? मैंने कुछ नहीं खाया, कॉफी पी मैंने। 11 बजे मैं ब्रेकफास्ट करूंगा, पोहा यहां पे मिलता है पुणे में। चलिए एक बात बताओ, ए भाई ए, सब लोग इधर देखो, मेरी तरफ देखो, एक खजूर, वो बच्चा चाय पी रहा है करके, इधर देख, ऐसा बैठा है ना, ऐसा एकदम, और चाय पी रहा है, इधर देख, पीले कलर का टी शर्ट पहन के बैठ का, इधर देख। हाँ मेरे को सब दिखता है, आप जो, जो लोग ऑनलाइन देखते हो ना, आपको लगता होगा कि हम नहीं दिख रहे, तुम सब दिख रहे हो, कितने लोग बिना नहाए बैठे हैं करके, ठीक है, सब दिख रहा है मुझे। चलिए अब एक बात समझना, अभी तक जो हमने सीखा वो ये सीखा, एक रिबेट पढ़ रहे 87A का, और 87A का रिबेट ये बोलता है कि अगर कोई भी पर्सन रेजिडेंट इंडिविजुअल है जिसका total income is up to 5 lakh, means उसका टोटल इनकम है वो 5 लाख रुपए तक ही है, मींस उससे ज्यादा नहीं है, एक रुपया भी ज्यादा नहीं, 5 लाख तक ही है, तो उसको रिबेट मिलेगा टैक्स अमाउंट और 12,500 whichever is lower, whichever is lower tax amount और 12,500 whichever is lower है, उतना रिबेट मिलेगा। लेकिन सर एक बात बताओ, यहां कुछ बच्चे ऐसे थे जब मैंने आपसे पूछा कि आपने क्या सुना हुआ है कि कितना इनकम होता है तब तक टैक्स नहीं लगता, तो दो आंसर आए थे। कुछ लोगों ने बोला था 5 लाख और कुछ लोगों ने बोला था 7 लाख, कि 7 लाख तक की इनकम पे टैक्स नहीं लगता। सर आप क्या बता रहे हो, यहां तो आपने लिखवाया 5 लाख, तो फिर ये 7 लाख तक की इनकम पे टैक्स नहीं लगता, ऐसा कब होता है? क्योंकि आप देखोगे निर्मला सीतारमण जी इस बार बजट प्रेजेंट कर रही थी, उन्होंने भी बोला था कि तुम टेंशन मत लो, 7 लाख तक की इनकम पे तुमको कोई भी टैक्स नहीं लगता। आप बोलोगे ऐसा कहां बोला था निर्मला सीतारमण जी ने? तो मैं बताऊं, इस बार का आप अगर बजट स्पीच सुने होंगे, सुने होंगे या नहीं होंगे मुझे पता नहीं, ऐसा सुनना चाहिए नहीं, बट ये हमारी निर्मला सीतारमण जी, निर्मला ताई, तो निर्मला ताई ने जो बजट स्पीच दिया था, budget document finance ministry speech, finance minister speech, ये देखो निर्मला सीतारमण जी ये पढ़ती है, पता है ये वहां जो पढ़ते हैं वो इसमें दे रखा होता है कि भाई हम क्या पढ़ रहे हैं, वैसा वैसा। Direct tax page number 25 पे, तो 25 पे सीधा जाते हैं। निर्मला सीतारमण ने क्या बोला था, तो पेज नंबर 25 पे देखिए, यहां पे पेज नंबर 25 पे इन्होंने बोला था, जैसे डायरेक्ट टैक्स में इस बार निर्मला सीतारमण जी ने क्या बोला था, honourable speaker sir, speaker sir मतलब जो वहाँ बैठे थे पार्लियामेंट में जो होते हैं उनको बोलते हैं, ठीक है। डायरेक्ट टैक्सेस में निर्मला सीतारमण जी ने बोला था कि over the last 10 year the direct tax collection have more than treble and return filer swell to 2.4 times. मतलब जो रिटर्न फाइल करने वालों की संख्या है वो 2.4 टाइम बढ़ चुकी है। मतलब पहले अगर 1 लाख लोग रिटर्न फाइल करते थे तो अब उसकी जगह 2,40,000 लोग है वो रिटर्न फाइल कर रहे हैं। लोग रिटर्न फाइल करना बड़ा ही है ना, आप भी देखोगे आपके गाँव में या फिर आपके मम्मी पापा वगैरह कभी रिटर्न फाइल के बारे में सोचते नहीं थे, बट जब से मोदी जी ने डीमोनेटाइजेशन लाया, पैसा है वो बैंक में आने लगा, तो उनको भी लगा अपनी फाइल बनानी चाहिए। क्या बनानी चाहिए? फाइल। अपन ऐसे ही बोलते हैं ना गाँवों में अपनी फाइल बनानी है, मतलब इनकम टैक्स रिटर्न फाइल बढ़ना मतलब फाइल बनानी है। I would like to assure the taxpayer that their contribution have been used wisely for the development of the country and welfare of its people. I appreciate the taxpayer for their support. तो यहाँ पे निर्मला सीतारमण जी ने टैक्सपेयर को थैंक यू बोला है और टैक्सपेयर को बोला कि तुम्हारा एक एक रुपया जो है वो हम इंडिया के डेवलपमेंट में लगा रहे हैं, एमएलए खरीदने में नहीं लगा रहे करके, ठीक है। I would like to assure the taxpayer their contribution have been used wisely for the development of the country and welfare of its people. उसके बाद निर्मला सीतारमण जी ने बोला कि the government has reduced and rationalised tax rates under the new tax scheme. There is now no tax liability for the tax payer with the income up to 7 lakh. अगर आपका इनकम 7 लाख रुपए तक है करके, ठीक है, तो उस पर कोई टैक्स नहीं लगता, जो कि पहले कांग्रेस के टाइम पे 2013-14 में, ठीक है, क्योंकि ये रेफर उस ईयर को करते हैं जिस टाइम कांग्रेस थी करके, ठीक है, तो बोले कांग्रेस के टाइम पे सिर्फ two lakh two, two lakh twenty thousand तक ही टैक्स नहीं लगता था, अब आपको 7 लाख तक की इनकम जो है वो 7 लाख तक की इनकम पे टैक्स नहीं लगता। अब आप मुझे बोलोगे कि सर 7 लाख तक की इनकम पे टैक्स नहीं लगता, लेकिन आपने तो यहां अभी क्या बताया कि अगर आपकी 5 लाख तक की इनकम है तो टैक्स नहीं लगेगा। तो इन्होंने जो 87A का रिबेट है ना, ये रिबेट को चेंज किया है 115 बीएससी वालों के लिए। जो 115 बीएससी मतलब जो आपका डिफॉल्ट टैक्सेशन रिजिम है उसके हिसाब से टैक्स भरते हैं, उनके लिए ये रिबेट चेंज हो जाएगा। और रिबेट में क्या चेंज किया है पता है? यहां पे 5 लाख की जगह कि भाई आपका टोटल इनकम 5 लाख की जगह कितना किया है पता है? 7 लाख। एंड गाइस 12,500 की जगह किया है 25,000, इतना चेंज है। मींस जो 115 बीएससी को ऑप्ट करता है, मतलब 115 बीएससी के हिसाब से डिफॉल्ट टैक्सेशन रिजिम के हिसाब से टैक्स बढ़ता है, तो उसके केस में ये रिबेट मिलेगी अगर आपका इनकम अप टू 7 लाख है, एंड रिबेट कितना मिलेगा? टैक्स अमाउंट और 25,000 whichever is lower, tax amount और 25,000 व्हिचएवर इज लोअर। तो दो चेंज हुए। देखो नॉर्मल वाले जो है, नॉर्मल टैक्सेशन रिजिम अगर फॉलो करते हो तो, तो 5 लाख एंड 12,500, और अगर 115 बीएससी डिफॉल्ट टैक्सेशन रिजिम फॉलो करते हो तो आपका रिबेट हो जाएगा 25,000 और tax amount whichever is lower. You got my point और नॉट? यस। तो नेक्स्ट लाइन में लिखिए, नेक्स्ट लाइन में लिखिए, If assessee follow 115 BAC, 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 then rebate under section 87A, then rebate under section 87A is as follows, is as follows, is as follows. उसके बाद करिए कॉपी। एक बच्चा बार बार बोल रहा है कि सर सरचार्ज जोड़ने से पहले रिबेट लेनी है। एक खजूर, सरचार्ज तो तब लगता है जब इनकम 50 लाख से ज्यादा है, और यहां तो हम बात कर रहे हैं 5 लाख 7 लाख की, तो भाई सरचार्ज वाली इनकम होगी तो रिबेट ऐसे भी नहीं मिलेगी ना। क्या कुछ भी पूछता है। निब्बा है क्या? निब्बा का मतलब होता है निब्बा एंड निब्बी, मतलब दो प्रेमी जो प्यार में पड़े हो उसको हम बोलेंगे निब्बा और निब्बी। दोनों आपस में बात करते हैं, गुलू गुलू करते हैं, उसको बोलते हैं गुलू गुलू कर रहे हैं। हाँ क्या जो अनसाउंड माइंड के हो, ऐसा थोड़ी होता है। प्यार करना गुनाह थोड़ी है यार। दोनों निब्बा निब्बी प्यार क्यों नहीं कर सकते? चलो बेचारों के तुम मजे लेते हो। ऐसे देखते होंगे ना आप भी, कपल गार्डन में बैठे हैं दोनों, एक दूसरे को मूंगफली खिला रहे हैं, ठीक है। चलो हाँ, क्या हुआ? ये गलत समझ रहे हैं। यहाँ के बच्चे जो होते हैं पुणे के बड़े डबल माइंडेड होते हैं, पता है। यहाँ पे ऐसे मतलब इनको ऐसे कुछ पढ़ाने का बताओ तो ये, ये ज्यादा इंटरेस्ट नहीं लेंगे, बट डबल मीटिंग बात, मीनिंग बातें कर लो करके भाई साहब इतने खुश होंगे ना, बोलेंगे वाह, बिल्कुल नहीं लेंगे ना। हम डबल मीनिंग बातें ही नहीं करेंगे, ऐसी बात करेंगे जिसके कम से कम 3 मीनिंग निकलते हो, जिसको जो मीनिंग समझना है समझ लो। चलिए डन। अच्छा अब एक बात समझना, यहीं पे आपने क्या लिखा? आपने ये लिखा, हाँ लिखो एक एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल लिखो।
Mister Siddharth, Mister Siddharth having total income, Mister Siddharth having total income, Mister Siddharth having total income of rupees six lakh ninety thousand. Mister Siddharth is having total income of rupees six lakh ninety thousand, six lakh ninety thousand, six lakh ninety thousand, full stop, six lakh ninety thousand, full stop. Calculate tax payable, calculate tax payable, calculate tax payable as per section 115 BAC, as per section 115 BAC. चलिए, तो हम यहां पे कैलकुलेट करेंगे कैलकुलेशन ऑफ टैक्स लायबिलिटी। तो टैक्स लायबिलिटी 115 बीएसी के हिसाब से कैसे आएगी? अप टू 3 लाख तक डैश पे डैश, हाँ बाबू 3 लाख पे डैश पे डैश। बोलता है आप हमको बाबू क्यों बोलते हो? तो भाई आपको बोलने वाला कोई है नहीं, ठीक है, इसलिए मैं बोलता हूं करके, ठीक है। अगर तुमको कोई बोलने वाला होता तो मैं नहीं बोलता। फिफ्टीन थाउजेंड, फिफ्टीन थाउजेंड ही आएगा ना, 3 लाख तक कोई टैक्स नहीं, 3 लाख से 6 लाख 5% 15,000, वेरी गुड। उसके बाद 6 लाख से लेके एंड अप टू 6 लाख 90,000, 10% कितना आता है? 9,000। टोटल कितना हुआ? 24,000। और 24,000 आया तो इसमें से आपको रिबेट मिलेगा? Answer is yes, less rebate under section 87A। और 87A में रिबेट कितना आएगा पता है? जो आपका टैक्स अमाउंट है और 25,000 whichever is lower. Tax amount और 25,000 which ever is lower. तो टैक्स अमाउंट है 24,000, ये है 25,000, तो लोअर कितना है? 20। लोअर मतलब जो अमाउंट वाइज लोअर है, ऐसा नहीं कि जो नीचे लिखा हुआ है वो लोअर नहीं। तो आपका टैक्स बिल्कुल भी नहीं आएगा, आपका टैक्स बिल्कुल भी नहीं आएगा। इसलिए निर्मला सीतारमण जी बार बार बोलती है 7 लाख तक कोई टैक्स नहीं लगता, 7 लाख तक कोई टैक्स नहीं लगता। चलो अब एक बात समझना, यहां पे एक एंटिक पॉइंट है। एंटिक पॉइंट यह है कि जैसे मान लो एक बंदा है, ये हो गया कॉपी, बोलो हुआ, डन डना डन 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 डना डन डन। चलिए अब एक बात समझना, एक बंदा है, उसका नाम ले लेते हैं mister Pankaj, age 65 years, Pankaj is a non resident, ऐसा लिखो, mister Pankaj age 65 years is a non resident having total income of rupees seven lakh five thousand, seven lakh five thousand. Calculate tax liability as per section 115 BAC. आपको इसकी टैक्स लायबिलिटी निकाली है, निकालनी है पंकज की। 25,000 वो बोल रहा है कैसे आया है, 25,000 मैंने लिखवाया है उसमें कि भाई 25,000 और tax payable, tax liability whichever is lower, उतने का रिबेट मिलता है। निर्मला सीतारमण जी ने बोला ना हम 7 लाख तक टैक्स नहीं लेंगे, तो 7 लाख इनकम होती तो एग्जैक्ट 25,000 आता है। मानव रुकना बेटा। चलिए अब मुझे एक बात बताइए, सेवन लाख फाइव थाउजेंड है तो आप अगर टैक्स कैलकुलेट करोगे तो कैसे करोगे? करो करो कैलकुलेट करो, अप टू 3 लाख डैश पे डैश। देखो इसमें 115 BAC में तो भले रेजिडेंट है नॉन रेजिडेंट है सब जगह 3 लाख ही आएगा, तो 3 लाख तक डैश पे डैश, 3 लाख से 6 लाख है उस पे 5% 15,000, 6 लाख से लेके एंड 7 लाख तो 1 लाख फाइव थाउजेंड पे 10% कितना आता है? 10,500। तो टोटल कितना हो गया? 25,500, 25,500। अब एक बात समझना आप लोग, क्वेश्चन ये आता है कि क्या यहां पे रिबेट मिलेगी या नहीं मिलेगी?
यहां पे रिबेट मिलेगी या नहीं मिलेगी? नहीं मिलेगी। क्यों नहीं मिलेगी? क्योंकि इनकम पांच नहीं, इनकम सात लाख से ज्यादा है, सेवन लाख से ज्यादा है, तो सेवन लाख से ज्यादा है तो रिबेट नहीं मिलेगी। तो आपको टैक्स कितना भरना पड़ेगा? पच्चीस हजार पांच सौ प्लस चार परसेंट। हाँ, तो टैक्स कितना आ जाएगा अप्रोक्स?
छब्बीस पाँच सौ
छब्बीस पांच सौ के करीब टैक्स आएगा। रुक जाओ सब लोग, लिखना रुक जाओ, पहले रुक, रुक जाओ, लिखना, लिखना, रुक जाओ, कोई नहीं लिखेगा, पेन रख लो, हाथ ऐसे रखो, ठीक है, और देखो इधर, ठीक है। हाँ देखो मैं क्या बोल रहा हूं, ये जो बंदा है मिस्टर पंकज, जिसकी इनकम सेवन लाख फाइव थाउजेंड है, एंड गाइज इसकी टैक्स लाइबिलिटी वन वन फाइव बीएससी के हिसाब से निकालनी है। तो भैया यहां पे वन वन फाइव बीएससी के हिसाब से निकालनी है, तो अप टू थ्री लाख तक कोई टैक्स नहीं, थ्री लाख टू सिक्स लाख फाइव परसेंट फिफ्टीन थाउजेंड, सिक्स लाख टू सेवन लाख फाइव थाउजेंड टेन परसेंट टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, पच्चीस हजार पांच सौ आया। यहां पे एटी सेवन ए का रिबेट तो नहीं मिलेगा, एटी सेवन ए का रिबेट नहीं मिलेगा। सर क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि आपने लिखवाया है resident individual having total income up to seven lakh, तो ही एटी सेवन ए का रिबेट मिलेगा। यहां सेवन लाख से ज्यादा है तो एटी सेवन ए का रिबेट तो नहीं मिलेगा। सर एटी सेवन ए का रिबेट नहीं मिलेगा, चलो कोई बात नहीं। अब उसकी वजह से यहां पे जो टैक्स आ रहा है वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड आ रहा है, आपने इनकम सिर्फ फाइव थाउजेंड ज्यादा कमाई है। सर एक बात बताओ, यहां कोई मार्जिनल रिलीफ का कॉन्सेप्ट है या नहीं है? क्योंकि एटी सेवन ए में जहां पे मैंने तुमको फाइव लाख वाला बताया था, उसमें तो देखो राजू की इनकम फाइव लाख फाइव थाउजेंड थी, तो भी टैक्स कितना आया था? फोर्टीन थाउजेंड जीरो फोर्टी आया था। वहां कोई मार्जिनल रिलीफ वाला कॉन्सेप्ट नहीं था। लेकिन गाइस वन वन फाइव बीएससी में लॉ मेकर्स ने डाला है मार्जिनल रिलीफ। यहां पे बोलो सर इतने सारे कॉन्सेप्ट, इतने सारे क्या क्या याद रखेंगे। यहां वन वन फाइव बीएससी में डाला है। इन्होंने बोला कि आपकी इनकम यहां कितनी ज्यादा है, पांच हजार, और अगर मान लो ये सात लाख ही होती तो यहां पे टैक्स नहीं आता ड्यू टू रिबेट। हाँ, इनकम कितनी ज्यादा है, पांच हजार, तो हम आपसे सिर्फ पांच हजार टैक्स ले लेंगे। तो यहां पे कैसे मार्जिनल रिलीफ आएगा, तो मैं बताऊं, इसमें से आपका जो ये आया इसमें से रिबेट लेस तो नहीं होगा। रिबेट अंडर सेक्शन एटी सेवन ए, एटी सेवन ए का रिबेट तो नहीं मिलेगा, बट यहां पे आपको कैसे देखना पड़ेगा पता है? यहां पे आपको कि this amount is restricted to tax on seven lakh, कि अगर आपकी इनकम सेवन लाख ही होती तो कितना टैक्स आता, प्लस कर दीजिए एनटीआई माइनस सेवन लाख। तो मुझे एक बात बताइए, यहां पे सेवन लाख आपकी इनकम होती तो टैक्स नील आता? भाई सेवन लाख पे नील ही आता ना। कैसे सेवन लाख पे नील आता? थ्री लाख तक कोई टैक्स नहीं, थ्री लाख टू सिक्स लाख फाइव परसेंट कितना, पंद्रह हजार, and sorry three lakh to six lakh, six lakh to सेवन लाख। वन लाख पे कितना आता? टेन परसेंट, हाँ टेन थाउजेंड, तो fifteen thousand, ten thousand, twenty five thousand. तो अगर आपकी इनकम एग्जैक्ट सेवन लाख होती तो आपको कोई भी टैक्स नहीं आता। सेवन लाख से ऊपर कितना आपने कमाया? फाइव थाउजेंड कमाया। ये निर्मला सीतारमण जी को दे दो एज इट इज फाइव थाउजेंड, और इसमें से विच एवर इज लोअर है वो कंटिन्यू कर दो, विच एवर इज लोअर कंटिन्यू कर दो, तो आपका पांच हजार आया। अब इसमें आपको ऐड करना है health and education cess at the rate four percent, कितना आ जाएगा? दो सौ रुपया। तो दो सौ रुपया कर लो, तो ये आपका आएगा net tax payable that is five thousand and two hundred. आप बोलोगे सर ऐसा कैसे, ऐसे लॉ मेकर्स ने कैसे इस सेक्शन को ड्राफ्ट किया होगा कि जिसमें बोला कि नॉर्मल वाले में तो नहीं आएगा बट आपके वन वन फाइव बीएससी में मार्जिनल रिलीफ वगैरह आएगा। अब एक बात बताऊं, चलो मैं आज पहली बार आपको एक काम करता हूं, बेयर एक्ट पे लेके जाता हूं। पहली बार आपको बेयर एक्ट पे लेके जाता हूं और इस सेक्शन को आपको लॉ में बताता हूं कि लॉ में कैसे लिखा है उन्होंने। अगर मैं लॉ की बात करूं तो लॉ में कैसे लिखा है, income tax India dot G O V dot in, checking your browser before accessing income tax G O V dot in, very good, देख लेंगे हम। दिस प्रोसेस इज ऑटोमेटिक, पता नहीं क्या था। मोदी जी देखो फुल उड़ा रहे हैं, मन की बात कर रहे हैं। पहला फोटो मोदी जी का, दूसरे में मोदी जी नहीं है, तीसरे में भी नहीं है, हो चौथे में तो है ही नहीं, उसके बाद भी नहीं, इंडिया ट्वेंटी, बट पहले में मोदी जी, मन की बात, ठीक है। चलिए इनकम टैक्स एक्ट पे गए, ऐसे ही इस सेक्शन को देखते हैं कि कैसे इन्होंने ड्राफ्ट किया होगा इस सेक्शन को। देखिए तो अपन चलते हैं, सेक्शन नंबर कौन सी है, एटी सेवन ए, बोलो ए ए एटी सेवन ए। ओ बट एक मैंने मिस्टेक कर दी, उसमें मैंने नॉन रेजिडेंट वर्ड लिखा ना, उसको एक बार रेजिडेंट कर दो प्लीज, हाँ सॉरी फॉर दैट, बिकॉज ये जो है ऐसे भी नॉन रेजिडेंट के केस में नहीं मिलता। इज अ रेजिडेंट लिखो आप, mister Pankaj is a resident, mister Pankaj is a resident. Don't worry, इसके तीन चार एग्जाम्पल करवाएंगे। मलिक भाई, मंजीत भाई, चलिए इधर देखिए। चलो एक बार इस सेक्शन को बेरेक्ट से पढ़ते हैं। देखो इस सेक्शन में कैसे लिखा हुआ है। इस सेक्शन को मैं थोड़ा बड़ा करता हूं तो आपको दिखेगा। चलो अब आपको दिख रही है इस सेक्शन? हाँ दिख रही है या नहीं दिख रही? रीड कर पाते हो? हाँ चलो एक बार ऐसे ही रीड करते हैं इस सेक्शन में क्या लिखा हुआ है। देखिए इस सेक्शन में लिखा हुआ है सबसे पहले 87 A rebate of income tax in case of certain individual, ठीक है। चलिए, an assessee being an individual, मतलब अगर कोई इंडिविजुअल है रेजिडेंट इन इंडिया, मतलब इंडिया का रेजिडेंट है, ठीक है, whose total income does not exceed 500,000 rupees, 500,000 रुपीज किसको बोलते हैं? 500 और उसके आगे 1000 के तीन जीरो, ठीक है, तो कितना हुआ? 5 लाख। तो जिसकी इनकम 5 लाख से ज्यादा नहीं है। तो पहले तो ये सेक्शन क्या बोलती है? Can assessee being the individual resident in India whose total income does not exceed 500,000 rupees, मतलब 5 लाख से ज्यादा जिसकी इनकम नहीं है, shall be entitled to a deduction from the amount of income tax। मतलब इनकम टैक्स में से कितना लेस होगा, उसका जो इनकम टैक्स आएगा उसमें से रिबेट मिलेगा कितना, as computed before allowing the deduction under this chapter। इस वर्ड को छोड़ दीजिए। On his total income is income tax on his total income which he is chargeable for any assessment year, मतलब जितना उसको टैक्स लग रहा है, of an amount equal to 100% of such income tax, मतलब जो इनकम टैक्स उसका आ रहा है उस टैक्स का 100%, मतलब जो टैक्स आ रहा है वो, और an amount of 12,500 rupees whichever is lower। तो इन्होंने ये सिंपल सी चीज बोला पहले कि अगर कोई भी रेजिडेंट इंडिविजुअल है और रेजिडेंट इंडिविजुअल का इनकम कितना है 5 लाख तक, कितना है 5 लाख, तो उसको रिबेट मिलेगा। रिबेट कितना मिलेगा? जो उसका टैक्स आ रहा है वो टैक्स का अमाउंट और 12,500 व्हिचएवर इज लोअर। यहां तक क्लियर है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। अब इन्होंने यहां पे कुछ प्रोवाइजो इंसर्ट किया। अब देखिए ये प्रोवाइजो क्या बोलता है, ये प्रोवाइजो लास्ट ईयर अपने वाले एक्ट से ही लाया है, 2023 से लाया ये प्रोवाइजो। और ये प्रोवाइजो क्या बोलता है समझने की कोशिश करते हैं। इस प्रोवाइजो को क्या बोलते हैं? प्रोवाइडेड दैट। प्रोवाइजो किस लिए डालते हैं? एक्सेप्शन या फिर कंडीशन। एक्सेप्शन या कंडीशन के लिए ये प्रोवाइजो डालते हैं। हर्षिता समझना इस प्रोवाइजो में क्या लिखा है। Provided that where the total income of assessee chargeable to tax under subsection 1A of section 115 BAC, मतलब असेसी कौन सी सेक्शन ले रहा है? 115 बीएसी ले रहा है। तो 115 बीएसी मतलब आपका डिफॉल्ट टैक्सेशन रिजिम, या मैं न्यू टैक्सेशन रिजिम की बात कर लूं, तो अगर असेसी 115 बीएसी ले रहा है तो क्या होगा? तो 115 बीएसी ले रहा है असेसी तो क्या होगा? देखो इसमें पॉइंट नंबर 1 क्या बोलता है, इस प्रोवाइजो का पॉइंट नंबर 1 ए, ए बोलता है कि अगर वो 115 बीएसी ले रहा है एंड द टोटल इनकम, उसकी जो इनकम है does not exceed 700,000 rupees। 700,000 rupees मतलब 7 लाख से ज्यादा नहीं है। The assessee shall be entitled to a deduction from the amount of income tax। उसको इनकम टैक्स में से कितने का रिबेट मिलेगा? Income tax on his total income which he is chargeable for any assessment year of an amount equal to 100% of his taxes। मतलब जो उसका टैक्स आ रहा है उसका 100% और amount of 25,000 rupees whichever is less। तो बड़ा सिंपल है कि अगर कोई असेसी 115 बीएसी ले रहा है तो 5 लाख की जगह इनकम कितना देखना है 7 लाख, और रिबेट 12,500 की जगह कितना हो जाएगा 25,000, 25,000। अब एक बात समझना, यहां पे ये वाला पॉइंट है ना, ये मार्जिनल रिलीफ की बात कर रहा है सिर्फ 115 बीएसी के केस में, क्योंकि ये प्रोवाइजो के साथ में दे रखा है और ये प्रोवाइजो 115 बीएसी की बात कर रहा है। देखो ऊपर जो है वो ऐसा कोई मार्जिनल रिलीफ नहीं मिलता था, जैसे अपन ने एक एग्जांपल लिया था कि पांच लाख पांच हजार इनकम थी तो भी आपको 14,000 का टैक्स लगा था, लेकिन यहां पे ये एक मार्जिनल रिलीफ डाला है इन्होंने और उसके लिए उन्होंने ये बी वाला वर्ड है ये यूज किया है। देखो क्या लिखा है इसमें, इन्होंने बोला कि and the total income means आपका जो टोटल इनकम है, क्योंकि ऊपर से पढ़ रहे हैं एंड द टोटल इनकम, और सीधा यहां पे बी में पढ़ेंगे, देखो क्या लिखा हुआ है, एक्सीड 700,000 रुपीज मींस आपका टोटल इनकम किससे ज्यादा है, 7 लाख से ज्यादा है, 7 लाख से ज्यादा है, 7 लाख से ज्यादा है। And the income tax payable on such total income exceed the amount by which the total income is in excess of 700,000 rupees, the assessee shall be entitled to a deduction from the amount of income tax on his total income of an amount equal to amount by which the income tax payable on such total income is in excess of amount by which the total income exceeds 700,000 rupees. Sir कुछ भी समझ में नहीं आया करके, ठीक है, कुछ ये समझ में नहीं आया, बाकी सब आया था करके, ठीक है। ये वाला जो बी वाला पॉइंट है ये बिल्कुल भी समझ में नहीं आया। इन्होंने क्या बोला वापस से पढ़ेंगे अपन। प्रोवाइजो ऊपर, यहां प्रोवाइजो चालू होता है, पहला पॉइंट ए वाला पॉइंट बड़ा क्लियर है, बी वाला पॉइंट देखो ऊपर क्या लिखा है, provided that where total income of assessee 115 BAC ले रहा है एंड उसका टोटल इनकम, टोटल इनकम इसको थोड़ा तोड़ेंगे, देखो क्या लिखा हुआ है, टोटल इनकम एक्सीड 7 लाख। अगर उसका टोटल इनकम किससे ज्यादा है, 7 लाख से ज्यादा। जैसे अपन ने अभी जो एग्जांपल किया था उसमें मैंने टोटल इनकम कितना लिया था, 7 लाख 5,000, तो टोटल इनकम 7 लाख से ज्यादा है, कितना ज्यादा है, 5,000। अब आगे क्या बोलते हैं कि टोटल इनकम जो है वो 7 लाख से ज्यादा है, इतना तो क्लियर हो रहा है। देखो total income exceed 7 lakh and the income tax payable on such total income, means उस टोटल इनकम पे 7 लाख 5,000 पे जो इनकम टैक्स आता है, क्या आता है, इनकम टैक्स आता है। तो देखिए total income exceed 7 lakh and the income tax payable on such total income exceed the, वो इनकम टैक्स है वो ज्यादा है, amount by which the total income is in excess of 700 and thousand rupees, 7 lakh से ज्यादा, assessee shall be entitled to a deduction from the amount of income tax on his total income of an amount equal to amount by which the income tax payable on such total income is in excess of amount by which the total income exceeds 7 lakh rupees. कोई बात नहीं, अपन इसको लिखते हैं इजी लैंग्वेज में, एक नोट करके लिखो मार्जिनल रिलीफ, एक नोट करके लिखो मार्जिनल रिलीफ, मार्जिनल रिलीफ, एक नोट करके लिखो मार्जिनल रिलीफ। इसको मैं बड़ी सिंपल लैंग्वेज में लिखवा देता हूं, इजीली समझ जाओगे। लिखो marginal relief marginal relief in case of 115 BAC, in case of 115 BAC, 115 BAC for section 87A, for section 87A, लिखो डैश करके लिखो, if total income is more than 7 lakh, if total income, income is more than 7 lakh, if total income is more than 7 lakh but does not exceed, but does not exceed seven lakh twenty-seven thousand and seven seventy, but does not exceed seven lakh twenty-seven thousand and seven seventy, seven seventy means total income is more than 7 lakh but इससे ज्यादा नहीं है, then tax on such income, then tax on such income cannot be more than या cannot be exceed, then tax on such income cannot be exceed या more than जो लिखा आपने exceed the amount by which, the amount by which, the amount by which total income exceed 7 lakh. मैं एक बार वापस रीड बोल रहा हूं पूरा सेंटेंस क्या लिखवाया अपन ने कि if the total income is more than 7 lakh but does not exceed seven lakh twenty seven thousand seven seventy. ये seven lakh twenty seven thousand seven seventy मैंने कैलकुलेट करके एक अमाउंट निकाला है, जहां तक आपको ध्यान देना है यहाँ पे। Then the tax on such income can not be exceed the amount by which the total income exceed 7 lakh. Means आपका टैक्स है वो उससे ज्यादा नहीं होगा जितना इनकम 7 लाख से ज्यादा है। मतलब यहां पे इसका मतलब ये होता है कि अगर मान लो आपकी इनकम 7 लाख से ज्यादा है, आपकी इनकम 7 लाख से ज्यादा है, उस पे जो टैक्स आ रहा है करके, ठीक है, जो भी तुम्हारा टैक्स आएगा वो टैक्स उससे ज्यादा नहीं होगा जितना कि आपकी इनकम 7 लाख से ज्यादा है। तो जैसे इस एग्जांपल में मुझे बताइए, आपकी इनकम 7 लाख से ज्यादा थी, टैक्स कितना आ रहा था 25,500, बट आपकी इनकम 7 लाख से ज्यादा कितनी है 5,000, तो आपका टैक्स 5,000 से ज्यादा नहीं हो सकता। क्या बोला? आपका टैक्स 5,000 से ज्यादा नहीं हो सकता, तो आपका टैक्स 5,000 ही हुआ और उसमें हेल्थ एंड एजुकेशन सेस ऐड कर दिया। अब एक बात बताओ, ये फंडा तभी लगेगा जब तक seven lakh twenty seven thousand seven seventy का इनकम है। अगर आप उससे ज्यादा ले लेते हो, मान लो आपका इनकम, एक एग्जांपल लेता हूं, दूसरा एग्जांपल, एक बंदा है जिसकी टोटल इनकम 7,40,000 है, इधर देखो सब लोग, टोटल इनकम सेवन लाख फोर्टी थाउजेंड है, तो मुझे बताओ सेवन फोर्टी है तो टैक्स कैसे कैलकुलेट करेंगे? अप टू थ्री लाख डैश पे dash, more than three lakh up to six lakh कितना आता है? फिफ्टीन थाउजेंड। हाँ भाई, और more than six lakh up to seven lakh forty thousand, ten percent कितना आता है? फोर्टीन थाउजेंड। टोटल कितना हुआ? थर्टी। ओ भाई साहब, मैं रुक बेटा, वो कितना आया? ट्वेंटी नाइन थाउजेंड, ट्वेंटी नाइन आया। अब मुझे एक बात बताओ, इसमें से क्या आपको रिबेट अंडर सेक्शन एटी सेवन ए मिलेगा या नहीं मिलेगा? रिबेट अंडर सेक्शन एटी सेवन ए तो नहीं मिलेगा क्योंकि आपकी इनकम सात लाख से ज्यादा है। अब आपको यहां पे मार्जिनल रिलीफ चेक करना है तो आप कर सकते हो। कैसे चेक करने का? क्या देखो, आपका अगर this amount is restricted to tax on seven lakh, अगर आपका इनकम सात लाख ही होता तो कितना टैक्स आता, और ऊपर वाला इनकम पूरा निर्मला सीतारमण जी को दे दो। हाँ, तो एक बात बताओ, इस पे नील आता और एक्सेस इनकम कितना है? फोर्टी थाउजेंड। मुझे एक बात बताओ, यहां पे फोर्टी थाउजेंड आया तो आप क्या टैक्स देना ज्यादा पसंद करोगे, फोर्टी थाउजेंड या ट्वेंटी नाइन? तो which ever is lower continue कर दो। तो यहां पे आपका ट्वेंटी नाइन थाउजेंड ही आया और इसमें फिर आप ऐड कर दीजिए health and education cess at the rate four percent, तो फोर परसेंट कितना आ जाएगा? कितना? थर्टी, थर्टी थाउजेंड वन सिक्सटी है ये आपका नेट टैक्स पेबल। तो यहां पे रिबेट नहीं है। तो एक बात समझो, वन वन फाइव बी एस सी ले रहे हो तो एटी सेवन ए के केस में रिबेट मिल, सॉरी मार्जिनल रिलीफ मिलेगा, बट मार्जिनल रिलीफ तभी मिलेगा जब आपका इनकम सेवन लाख से ज्यादा है और कहां तक है, seven lakh twenty seven thousand seven seventy. अगर उससे ज्यादा भी है आप देखना चाहते हो तो आप देख सकते हो, बट उसमें नहीं मिलेगा। आप ऐसा ध्यान रख सकते हो सेवन लाख से seven lakh twenty seven thousand seven seventy है, तब तक आपको ये ध्यान रखना है करके, ठीक है। चलिए अब एक काम करिए, आप लिखिए पहला एग्जाम्पल ओनली फॉर रेजिडेंट। ये सब जो अपन पढ़ रहे हैं eighty seven A, that is only for resident individual. चलिए पहला एग्जाम्पल लिखिए, मिस्टर पंकज। ये पंकज वाला एग्जाम्पल लिखा क्या आपने? हाँ, एग्जाम्पल लिखा था, सॉल्यूशन नहीं किया था, राइट? अरे भाई सॉल्यूशन नहीं किया होगा ना, ये पांच हजार दो सौ तक किया है। Are you sure? चलो करो, जो जिन्होंने नहीं किया करो, जिन्होंने नहीं किया ये सॉल्यूशन करो एक बार।
हाँ भाई चलो बोलो डन। दूसरा क्वेश्चन लिखो, लिखो। इसमें लिखा था पंकज, तुम्हारा नाम क्या है? आर्यन। लिखो mister Aryan, mister Aryan having total income, mister Aryan having total income of rupees seven lakh forty thousand, rupees seven lakh forty thousand, compute tax liability as per 115 BAC. Compute tax liability as per 115 BAC. चलो इसको कॉपी करो, सॉल्यूशन को। सेवन लाख फोर्टी थाउजेंड लिखा ना, इसको कॉपी करो।
चलेगा, चलेगा धर्मानी। चलो बोलो डन। एक लास्ट क्वेश्चन लिखो, लास्ट, लास्ट क्वेश्चन लिखो, लास्ट क्वेश्चन लिखो। Mister Manav, last question, mister Manav resident individual, mister Manav resident individual having total income of seven lakh twenty-six thousand, having total income of seven lakh twenty-six thousand, having total income of seven lakh twenty-six thousand, calculate tax liability as per 115 BAC.
Total income.
Having total income of rupees seven lakh twenty-six thousand, seven lakh twenty-six thousand, calculate tax liability as per 115 BAC. करो फटाफट, कितना आता है टैक्स बताओ मुझे। 726। नील कैसे आएगा चेक करो भाई। ऐसा नहीं है कि 7 लाख तक नील है, 7 के ऊपर आपका टैक्स इनकम से ज्यादा नहीं हो सकता, ऐसा बोल रहे ये लोग। नील कैसे आ जाएगा भैया? 7 लाख वालों पे भी नील और 726 पे भी नील, तो निर्मला सीतारमण जी यही बोल देती फिर 726 तक नील।
सात छब्बीस तक टैक्स निकालो, कितना आता है? Twenty seven zero four zero. ये आंसर आया? क्यों सीधी सी बात है, ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड आएगा टैक्स प्लस फोर परसेंट। हाँ तो कैसा प्रेजेंटेशन ये ऐसा रखो, ये प्रेजेंटेशन रखो ऐसा, टैक्स निकालो, रिबेट एटी सेवन का नहीं मिलेगा, restricted to tax on seven lakh plus twenty six thousand, तो ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड आ जाएगा प्लस फोर परसेंट। ऐसा करिए। हर्षिता, हाँ, अगर इनकम, इनकम कम आया, एग्जाम में ऐसा सम आता है तो वो स्टेटमेंट सीधा लिख लिया कि there is a tax of twenty six thousand plus four percent, चलेगा, चल जाएगा। बट वो स्टेटमेंट में वो ट्वेंटी सेवन सेवन लॉ में कहीं नहीं दे रखा, वो मैंने डिराइव किया है। हाँ लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। चलो अभी आप सब लोग इधर ध्यान दो और हम individual H U F A O P B O I से अभी बाहर निकलते हैं। बहुत दिन हो गए individual H U F A O P B O I पढ़ते पढ़ते। चलो अभी तक जो पढ़ाया उसको एक बार क्विकली रिवाइज करते हैं और आप लोग साथ साथ में रिवाइज करवाओगे। आप लोग जो है वो साथ साथ में रिवाइज कराओगे। नैन्सी, अर्जिता, अनिकेत, चलो मेरी तरफ देखो सब लोग। यहां पे ऐसे देख के रिवाइज करना है, बिना देखे करना है? बिना देखे, तो आप ऐसे ऊपर देखो सब लोग।
सब लोग ऊपर देखो, देखो मैंने तो रट्टा मार रखा है, ठीक है, तो सब लोग ऊपर देखो, ऐसे ऊपर, हाँ हाँ, और जैसे जैसे मैं बोलता हूं मेरे साथ साथ में बोलते जाइए, ठीक है। हमने पढ़ा जनरल टैक्स रेट, कौन सा tax rate? General tax rate. सबसे पहले in case of individual, HUF, AOP, BOI, artificial juridical person, भले वो रेजिडेंट है या नॉन रेजिडेंट, पहले हम रिवाइज करेंगे नॉर्मल टैक्स रेट। क्या पढ़ेंगे? नॉर्मल टैक्स रेट। फिर पढ़ेंगे 115 बीएसी। नॉर्मल टैक्स रेट में बेटा अप टू 2,50,000 तक डैश पे डैश, 250 टू 5 लाख, 5%, 5 लाख टू 10 लाख, 20% मोर देन 10 लाख, 30%। सीनियर सिटीजन के केस में, सीनियर सिटीजन का मतलब होता है resident individual age 60 years और more in previous year, up to 3 lakh dash पे dash, 3 lakh to 5 lakh, 5 lakh to 10 lakh, 20% more than 10 lakh, 30%। Super senior citizen, resident individual age 80 years और more, up to 5 lakh dash पे dash, 5 lakh to 10 lakh, 20% more than 10 lakh, 30%। अब एक बात बताओ, individual HUF, AOP, BOI, artificial juridical person, भले रेजिडेंट नॉन रेजिडेंट हो, वहां सरचार्ज भी लगता है, बट सरचार्ज उनको लगता है जो गरीब नहीं है, जो बहुत पैसा कमाता है। अगर आपकी टोटल इनकम अप टू 50 लाख है तो कोई सरचार्ज नहीं, 50 लाख से ज्यादा अप टू 1 करोड़ 10%, 1 करोड़ टू 2 करोड़ 15%, 2 करोड़ टू 5 करोड़ 25%, 5 करोड़ से ज्यादा है तो 37%। तो टैक्स लो, उसमें सरचार्ज ऐड करो, फिर हेल्थ एंड एजुकेशन सेस कितना परसेंट ऐड करना है? 4%। अब देखो अपन पढ़ते हैं 115 बीएसी। अब 115 बीएसी क्या है? डिफॉल्ट टैक्सेशन रिजीम है। 115 BAC individual, HUF, AOP, BOI, artificial juridical person सबके केस में लगता है, भले रेजिडेंट हो या नॉन रेजिडेंट हो, बट यहां पे स्लैब रेट कुछ अलग है। स्लैब रेट क्या है कि अप टू 3 लाख तक डैश पे dash, 3 lakh to 6 lakh 5%, 6 lakh to 9 lakh 10%, 9 lakh to 12 lakh 15%, 12 lakh to 15 lakh 20% more than 15 lakh 30%। ये तो डिफिकल्ट होता है ना बोलना, वो वाला इजी था, तीन वाला ना, ये डिफिकल्ट थोड़ा ऐसे, मतलब ऐसे रैम नहीं बैठता ना इसमें। वापस एक बार ट्राई करते हैं, ठीक है, वापस से अप टू 3 लाख डैश पे dash, 3 lakh to 6 lakh 5%, 6 lakh to 9 lakh 10%, 9 lakh to 12 lakh 15%, 12 lakh to 15 lakh 20% more than 15 lakh 30%। Surcharge इसमें भी लगेगा, और सरचार्ज इसमें सिर्फ एक चीज ध्यान रखना है कि 37% वाला सरचार्ज नहीं लगता, बट 25% वाला लगेगा, अगर 2 करोड़ से ज्यादा है तो 25। अब आप बोलोगे कि सर हमने पता है वो सरचार्ज वाला एक मार्जिनल रिलीफ पड़ा था कि आपकी income little bit more than 50 lakh है, little bit more than 1 crore है, little bit more than 2 crore है, little bit more than 5 crore है, तो वो मार्जिनल रिलीफ लगता था। वो 115 बीएसएमई पे आ गया, आंसर इज यस, वो आएगा।
अब अब ये दोनों अपन ने पढ़ लिया। अब अपन चलते हैं 87 ए की एक रिबेट है। 87 ए क्या बोलती है, पहले कि अगर आप नॉर्मल प्रोविजन के साथ जाते हो और आपकी net taxable income up to 5 lakh है, अप टू 5 लाख है, तो आपको रिबेट मिलेगा कितना, टैक्स पेबल और 12,500 which ever is lower. लेकिन ध्यान रखना उसमें 5 लाख से थोड़ा बहुत ज्यादा इनकम भी है, मान लो 10 रुपया हुआ तो भी आपको पूरा टैक्स भरना पड़ेगा, उसमें मार्जिनल रिलीफ का कॉन्सेप्ट नहीं है। लेकिन अगर आप 115 बीएसी लेते हो, 115 बीएसी के हिसाब से जाते हो, तो 115 बीएसी में 87 ए का रिबेट मिलेगा, लेकिन उसमें कुछ चेंजेस के साथ मिलेगा। पहली चीज तो ये रिबेट तब मिलेगा जब आपकी नेट टैक्सेबल इनकम कितनी होनी चाहिए, अप टू 7 लाख, और रिबेट का अमाउंट कितना होगा, टैक्स अमाउंट और 25,000 which ever is lower, tax amount और 25,000 which ever is lower. लेकिन उसमें ये लिखा हुआ है, एक मार्जिनल रिलीफ कॉन्सेप्ट डाला 87 ए में जब आप 115 बीएसी लेते हो, क्या अगर आपकी income little bit more than 7 lakh है तो उस पे जो टैक्स आता है ना, वो टैक्स कभी भी 7 लाख से ज्यादा जितनी इनकम है उससे ज्यादा नहीं हो सकता। मतलब 7 लाख से जितनी ज्यादा इनकम है उससे ज्यादा टैक्स नहीं हो सकता। जैसे मान लो अपन ने यहां पे एग्जाम्पल किए बहुत सारे, और एग्जाम्पल में मैं बताऊं, जैसे पहला एग्जाम्पल अपन ने लिया था सेवन लाख फाइव थाउजेंड का आपका, देखिए ये सेवन लाख फाइव थाउजेंड का इनकम है। अब इस पे आपने टैक्स निकाला वो 25,500 आया, रिबेट तो नहीं मिलेगा, लेकिन ध्यान रखना कि आपका जो टैक्स है ना वो 7 लाख से जितनी ज्यादा इनकम है उससे ज्यादा नहीं हो सकता। तो 7 लाख से ज्यादा इनकम तो कितनी, 5,000 है, और आपका टैक्स तो आ रहा है कितना, 25,500, तो निर्मला जी सिर्फ 5,000 ले लेगी, तो 5,000 उनको दे दो, plus health and education cess आप ऐड कर लो। अब अगर मान लो यहां पे सेवन लाख फाइव थाउजेंड की जगह लास्ट एग्जांपल आपने 726 किया, अब उसमें भी टैक्स आ रहा है वो ज्यादा आ रहा है, 27,000 समथिंग आ रहा है टैक्स करके, तो आपके पास इनकम कितनी ज्यादा है, सिर्फ 26, तो 26 निर्मला सीतारमण जी को दे दो। बट गाइस 87 ए में ये मार्जिनल रिलीफ का कॉन्सेप्ट सिर्फ तभी लगता है जब आप 115 बीएसी ले रहे हो। क्या ले रहे हो, 115 बीएसी। अगर नॉर्मल प्रोविजन में है और 5 लाख से भले 5,000 ज्यादा है तो भी वहां पे ऐसा कोई मार्जिनल रिलीफ का कॉन्सेप्ट नहीं है। क्योंकि क्या हुआ है ना, जब ये लॉ में ड्राफ्टिंग जब की है सेक्शन की, तो देखो ऊपर नॉर्मल, ये ऊपर नॉर्मल वाले के लिए है 5 लाख और 12,500, इसके लिए कहीं पे भी नहीं दिया। बट यहां पे जब 115 बीएससी का जिक्र कर रहे हैं तो उसके लिए इन्होंने यहां पे दो क्लॉजेस डाले हैं, और उसमें उन्होंने यहां लास्ट वाले क्लॉज में ऐसा दिया है कि इनकम अगर थोड़ी बहुत 7 लाख से ज्यादा है तो जो टैक्स आ रहा है वो टैक्स कभी भी इनकम से ज्यादा नहीं हो सकता, ऐसा उन्होंने यहां पे चाप के दिया है, लिख के दिया है। तो सिर्फ ये 115 बीएससी के केस में लगेगा। चलो अब अपन है ना एक लास्ट क्वेश्चन कर देते हैं, एक, एक ऐसा क्वेश्चन ले लेते हैं जिसमें आप 115 बीएससी के हिसाब से टैक्स निकालोगे। क्या निकालोगे? 115 बीएससी के हिसाब से टैक्स निकालना है। ऐसा एक छोटा सा क्वेश्चन ले लेते हैं, लिखिए।
बेटा तुम्हारे कैलकुलेटर की बड़ी दिक्कतें हैं। नाम क्या है तुम्हारा? अदिति। लिखो, क्या हुआ? लिखो, Miss Aditi, Miss Aditi having total income, having total income of rupees, having total income of rupees, कितना पैसा चाहिए साल का? बोला जितना हो चलेगा। Fifty lakh ninety thousand. Miss Aditi is having total income of rupees fifty lakh ninety thousand, fifty lakh ninety thousand. Calculate tax liability, calculate tax liability as per section 115 BAC. Calculate tax liability as per section 115 BAC. तो 115 BAC से हिसाब से पहले स्लैब रेट से टैक्स निकालोगे, 3 6 वगैरह वगैरह वगैरह, फिर उस पर टैक्स पे सरचार्ज आएगा 10%, वहां मार्जिनल रिलीफ देखोगे कि this amount is restricted on tax on 50 lakh plus excess income. जो मार्जिनल रिलीफ सरचार्ज वाले केस में जो पड़ा था ना, वो जैसा पहले पड़ा है वैसा का वैसा यहां पे भी है 115 BAC में भी। चलो कैलकुलेट करो एक बार, ट्राई तो करो एक बार, एक बार आप ट्राई करो। 50 या 15, 50 है, 50, 50 बेटा, 50 लाख। आदर्श ने एक क्वेश्चन पूछा, मैं इंटरमीडिएट में नहीं बताता बट तो भी बताता हूं। एक, एक बात बताओ, जब आपको मैं यहाँ बार बार लॉ बता रहा हूं ना, तो आपको पता है यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि ये प्रोवाइजो एप्लीकेबल होगा 1 अप्रैल 2024 से। ये आप किसी ने नोटिस किया था जब मैं ये बता रहा था? तो यहाँ पे ये लिखा हुआ है प्रोवाइजो तो 1 अप्रैल 2024 से है। तो सर एक बात बताओ, हम तो 23-24 की इनकम पे ले रहे हैं टैक्स, तो ये 1 अप्रैल 2024 का मतलब क्या? एक बात बताऊं, इनकम टैक्स में जितने भी अमेंडमेंट होते हैं ना, वो असेसमेंट ईयर वाइज होते हैं। कैसे होते हैं? असेसमेंट ईयर वाइज। क्या ये चीज असेसमेंट ईयर पे लगेगी? तो भाई असेसमेंट ईयर 24-25, तो प्रीवियस ईयर कौन सा हो गया? 23-24। आपको पता है इनकम टैक्स एक्ट 1961 लिखा था आपने, but that is applicable from 1 April 1962, क्योंकि आपको टैक्स तो 62 में भरना पड़ेगा ना, तो प्रीवियस ईयर 61-62, असेसमेंट ईयर 62-63, तो जितने भी अमेंडमेंट्स वगैरह होते हैं उसमें लिखते टाइम वो असेसमेंट ईयर वाइज लिखते हैं। तो असेसमेंट ईयर 24-25 पे लगेगा ये, इसका मतलब प्रीवियस ईयर 23-24 पे लगेगा। आदर्श समझ में आया? चलो बताओ टैक्स कितना आया और मार्जिनल रिलीफ कितना आया। हाँ, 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 हाँ। देवांश कितना इनकम लिखवा है? फिफ्टी लाख नाइन्टी थाउजेंड ना।
Fourteen lakh three thousand six eighty eight.
टैक्स और मार्जिनल रिलीफ ऐसा अलग अलग बताया गया तूने। चलो मार्जिनल रिलीफ ही बता दो ना आप सिर्फ। Fifty three thousand, sixty three thousand, check करते हैं
Thirteen lakh forty
कितना, टेन सेवेंटी सेवन आ रहा है ना लास्ट वाला।
हाँ sir, twelve lakh twenty seven thousand.
Twelve lakh forty.
Add surcharge, surcharge लगेगा एट द रेट 10%।
Thirteen forty nine.
ये 12 लाख आ रहा है क्या टैक्स 50 लाख पे?
यस यस, नोट दिखाना चाहिए 50 लाख पे कितना टैक्स निकाला। यस बेटा यस, हाँ 50 पे कैसे टैक्स निकाला इसका वर्किंग नोट बताना चाहिए, अगर डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन है तो बताना चाहिए। हाँ, आ, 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 हाँ। एकलव्य, अग्रवाल, मृदुल, आदर्श, चलिए चलो डन, बोलो डन। चलिए अब लिखिए पॉइंट नंबर 2, टैक्स रेट ऑफ कंपनी। इतनी देर से इंडिविजुअल, एचयूएफ, एओपी, बीओआई, आर्टिफिशियल जुरिडिकल पर्सन पढ़ रहे थे। पॉइंट नंबर 2 लिखिए, tax rate for company. Tax rate for company, कि कंपनी के केस में टैक्स रेट क्या है। तो कंपनी में दो तरह की कंपनी, एक बार बोर्ड पे देख लो। एक तो होती है डोमेस्टिक कंपनी, ऐसे दो कंपनी होती है, Indian company and foreign company. But tax rate में domestic company and foreign company की टैक्स रेट दे रखी है, क्योंकि जितनी भी इंडियन कंपनी होती है वो सब डोमेस्टिक कंपनी है। तो आप ये समझो डोमेस्टिक कंपनी मतलब इंडियन कंपनी और दूसरा तुम्हारा फॉरेन कंपनी। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर इनके केस में टैक्स रेट क्या होता है। आपका सबका ध्यान इधर होना चाहिए। आपको क्या लगता है कंपनी पे टैक्स रेट क्या होता होगा? हाँ, कोई बोलता है 30%, कोई बोलता है 17%, कोई बोलता है 15%, कोई बोलता है 22%, कोई बोलता है जो मर्जी है वो बोल दो। कंपनीज के केस में जो टैक्स रेट है, फॉरेन कंपनी के केस में टैक्स रेट तो 40% है। मींस फॉरेन कंपनी को 40% की रेट से टैक्स भरना पड़ता है। जितनी भी फॉरेन कंपनी अगर इंडिया में वगैरह काम करती है, फॉरेन कंपनी को इनकम होती है तो 40%। एग्जाम्पल के लिए जैसे इंडिया में स्टैंडर्ड चार्टर्ड करके बैंक है, वो फॉरेन कंपनी है, फॉरेन की बैंक है, उसकी कंपनी भी फॉरेन में है, तो उनको अगर इनकम होती है उस पर 40% टैक्स लगता है। लेकिन सर डोमेस्टिक कंपनी के केस में दो पार्ट है। डोमेस्टिक कंपनी के केस में कैसा है पता है, इधर देखना सब लोग, क्या अगर कोई डोमेस्टिक कंपनी ऐसी है जिसका टोटल टर्नओवर और ग्रॉस रिसिप्ट, या तो टोटल टर्नओवर और gross receipt of previous year 21-22, means total turnover और gross receipt for previous year 21-22 का इज अप टू 400 करोड़। मींस ऐसी कोई डोमेस्टिक कंपनी है जिसका प्रीवियस ईयर 21-22 का टर्नओवर या ग्रॉस रिसिप्ट, टर्नओवर समझिए, वो अगर 400 करोड़ तक ही है, 400 करोड़ या उससे कम है, तो उस कंपनी को जो टैक्स लगता है वो टैक्स लगेगा सिर्फ 25% की रेट से। लेकिन अगर वो कंपनी इसमें नहीं आती, मींस उसका टर्नओवर जो है वो टर्नओवर 400 करोड़ से ज्यादा है, तो गाइस उस पे जो टैक्स लगेगा that is at the rate 30%, 30% की रेट से टैक्स लग जाएगा। तो देखिए मैंने क्या बोला, दो तरह की company, one is the domestic company, one is the foreign company. Foreign company के लिए टैक्स रेट 40% है। डोमेस्टिक कंपनी में आपको चेक करना है कि वो डोमेस्टिक कंपनी का टोटल टर्नओवर और ग्रॉस रिसिप्ट 21-22 प्रीवियस ईयर का अगर अप टू 400 करोड़ है, मींस वो छोटी कंपनी है, 400 करोड़ या उससे कम का टर्नओवर है, तो उस पर टैक्स है वो सिर्फ 25% की रेट से है एंड अदरवाइज 30%। रिलायंस वगैरह बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं, उनका टर्नओवर 400 करोड़ से ज्यादा है तो उनको 30% की रेट से टैक्स पे करना पड़ता है। अब आप मुझे बोलोगे, मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं, आप मुझे दिमाग लगा के बताएंगे कि सर हम टैक्स कौन से प्रीवियस ईयर की इनकम पे निकाल रहे हैं, प्रीवियस ईयर 21-22 की इनकम या प्रीवियस ईयर 23-24 की इनकम? हम जो सीख रहे हैं टैक्स निकालना वो कौन से ईयर की इनकम पे टैक्स निकाल रहे हैं, प्रीवियस ईयर।
23-24 की इनकम पे। भाई अपने पूरे बैच में प्रीवियस ईयर 23-24, असेसमेंट ईयर 24-25। तो सर एक बात बताओ, निर्मला सीतारमण जी ने कंपनी के लिए ऐसा क्यों बोला कि उस कंपनी का टर्नओवर प्रीवियस ईयर 21-22 का 25, प्रीवियस ईयर 21-22 का अप टू 400 करोड़ है तो टैक्स रेट 25%? ऐसा क्यों बोला? इसका क्या रीजन हो सकता है? एनीवन? ऐसा क्यों बोला कि उस साल का टर्नओवर अगर कंपनी का अप टू 400 करोड़ है तो टैक्स रेट 25%, अदरवाइज 30%।
कंपनी में बहुत लॉसेस क्रिएट कर रहे थे।
सोचिए, एक बार आप सोचिए, एक बार आप सोचिए, एक बार आप सोचिए, ऐसा क्यों लिखा लॉ मेकर्स ने कि आपको टर्नओवर उस ईयर का देखना है? आपस में डिस्कस कर लीजिए अपने फ्रेंड से कि तुझे क्या लगता है, ऐसा क्या रीजन हो सकता है। आयुष क्यों नहीं पढ़ रहा है? क्या रीजन हो सकता है बताइए। हम्म, चलो बताइए, मैं आपके आंसर का वेट कर रहा था। बताइए ऐसा क्यों लिखा निर्मला सीतारमण जी के डोमेस्टिक कंपनी के केस में नॉर्मली टैक्स रेट 30% है, बट ये लोग लिखने में बिजी है, लिखने में बिजी है, लिखने में बिजी है, लिखने में बिजी है। अरे रुक जाओ भाई, रुक जाओ, लिख के कहां जाओगे अमरावती, रुक जाओ, ठीक है। हाँ तुम अमरावती से नहीं हो, हो सकता है ससुराल अमरावती में हो, तुमको क्या पता कि कौन से मोड़ पे कौन कब मिल जाए। अमरावती का बंदा मिले, नांदेड़ का मिले, औरंगाबाद का मिले, औरंगाबाद नहीं शिवाजी नगर बोल, क्या बोलते हैं, संभाजी नगर का मिले, जलगांव का मिले। ये गांव है, तुझे गांव लगते हैं तो तुमको कहाँ जाना है? यहां से क्या यूके जाओगी, उत्तराखंड, हाँ मुंबई, दिल्ली, चेन्नई, ऐसे। मतलब आजकल की लड़कियों के ऐसे गांव में नहीं जाना। लोग तो सिटी छोड़ के गांव जाते हैं कि गांव में अच्छा जीवन मिलेगा, शुद्ध हवा मिलेगी करके, ठीक है। यहाँ क्या मिलेगा, मतलब बड़ी बड़ी सिटियों में पॉल्यूशन मिलेगा, घूमना, ओ भाई इनके सपने तो देखो, एक बार जाके घूम लो दो चार महीने ना। तो ये कंडीशन है कि लड़का ढूंढेंगे मम्मी पापा तो गांव का नहीं चाहिए। क्यों, अच्छा है ना गांव में खेती करना, दूध निकालना भैंस से, दूध खेत पे जाना, उसके लिए वो खाने के लिए लेके आना, ये जिंदगी किसको नसीब होती है? मेरे को तो ये लगता है वही जिंदगी होनी चाहिए। तो क्या, हाँ क्या हुआ? मैं राजस्थान से इधर तो मैं तो अर्न करने, कमाने के लिए आया, घूमने के लिए नहीं आया था। घूमने के लिए आज भी मैं राजस्थान जाता हूं, ठीक है। वैसा है। खेती करके इतने पैसे मिलते हैं, राजस्थान में पानी नहीं है ना, हम लोग वहां छह दिन में एक बार पानी पीते हैं, पता है तुमको? तो क्या वहां पानी की इतनी कमी है, छह दिन में हम एक बार ही पीते थे पानी। सब लोग घर वाले मिलते थे, बैठते, एक बाल्टी भरते थे, दूर दराज से ऊँट से पानी लेके आते थे बाल्टी में, एक बाल्टी भर के सब बैठते थे, थोड़ा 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 पीते थे, बोलते थे छह दिन तक नहीं पीना है। समझते हो कैमल, कैमल, हाँ हाँ। तो वैसे जाते थे, कैमल को पानी लेके आते थे कैमल के ऊपर, वैसे हाँ नहाते वगैरह बारिश में एक बार, अगर बारिश हो गई तो उस साल नहा लो, नहीं हुई तो उसके अगले साल की वेट करो।
मिट्टी में मिट्टी में नहाना, मड बाथ, मिट्टी में नहाना।
हाँ मिट्टी में नहा लो, हम वो मिट्टी में ही नहाते थे, बिस्लरी ले लेते थे, बिस्लरी <laughs> भाई साहब ऊंट को भी पता है कि पानी का मतलब बिस्लरी होता है। <laughs> अच्छा ऐसा ही होता है। चलो ऊंट को हमारे रेगिस्तान का जहाज बोला जाता है, पता है तुमको? चलो तो मेरे को एक बात बताओ दीदी, एक मेरा जो क्वेश्चन था वो ये था कि निर्मला सीतारमण जी ने ऐसा क्यों बोला कि आपके प्रीवियस ईयर का टर्नओवर 21-22, दो साल पहले का, उस ईयर का टर्नओवर अगर आपका 400 करोड़ है तो ही 25%, अदरवाइज 30%, ऐसा क्यों?
चलो बोलो, चलो वेरी गुड। और कोई इधर से बोलो, बोलो बोलो बोलो। What can be reason behind that? Yes दीदी,
सर कोविड के टाइम पे कंपनी बहुत ज़्यादा लॉसेस पे चल रही
कोविड के टाइम पे क्या हुआ था? बहुत ज्यादा लॉसेज में चल रही थी, तो उनको फायदा दिया है कि उस साल का टर्नओवर अगर तुम्हारा कम था, तुम गरीब थे उस साल में, तो इस साल में आपको टैक्स 25% कोविड की वजह से।
तो तब से शायद चेंज नहीं हुआ।
और कोई एनीवन फ्रॉम दिस साइड? या
बिल ड्राफ्ट करते टाइम
क्या
बिल 2023 में ड्राफ्ट ड्राफ्ट
23 में बिल ड्राफ्ट हुआ, फेब फर्स्ट फेब को बिल प्रेजेंट किया था 2023 में निर्मला सीतारमण जी ने। तो ऐसा क्यों बोला 21-22 का टर्नओवर?
क्योंकि बिल ड्राफ्ट करते टाइम टाइम पे नहीं हुआ ऐसा उससे पहले करते सर जब बिल ड्राफ्ट होता है ये अपना फाइनेंशियल ईयर खत्म होता है थर्टी फर्स्ट मार्च, दो महीना मिलता है, दो महीने में वो
नहीं, बट 2023 में तो अगर बिल ड्राफ्ट हुआ तो ठीक है ना, अभी तो आप तो इस ईयर के इनकम के लिए बात कर रहे हो, तो आपको 21-22 का रेफरेंस क्यों दिया इन्होंने?
तो साल पूरे साल का देगा। क्या
चलो हाँ,
ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री में अमेंड नहीं किया होगा।
अमेंडमेंट उसी साल हुई थी वैसा, इसलिए। अच्छा 21-22 में अमेंडमेंट हुई थी, वेरी गुड।
फर्स्ट फेब 2023 को प्रेजेंट हुआ था एंड उसके पहले 22-23 जो फाइनेंशियल ईयर है वो खत्म नहीं हुआ था तब तक एक और एक महीना था, तो इसलिए उसके प्रीसीडिंग 21-22 ईयर को।
देखो निर्मला सीता, ये पहले एक्चुअली कॉन्सेप्ट, अ, अरुण जेटली जी थे तब से ऐसा चल रहा है। इन्होंने वाई 21-22 को रेफर यहां क्यों किया? क्योंकि इन्होंने बोला, बोलते टाइम ऐसा बोला कि हमको पता है कि इंडिया वालों का दिमाग जो है ना वो बड़ा मैनिपुलेटिव दिमाग है, चोरी करने का दिमाग है, झूठ बोलने का दिमाग है, ठीक है, चीजों को मैनिपुलेट करते हैं। तो अगर हम यहां ऐसा बोलते कि 23-24 का टर्नओवर आपका अप टू 400 करोड़ है, तो हर कंपनी ये ट्राई करती कि हमारा टर्नओवर 400 करोड़ तक ही रहे। अगर मान लो गलती से सेल हो गई तो बोला सेल्स रिटर्न बताओ, सेल्स रिटर्न बताओ, टर्नओवर कम करो 400 करोड़ तक, क्योंकि 5% टैक्स की बचत हो रही है। तो उनको पता था कि आप चीटिंग कर सकते हो 23-24 के टर्नओवर में। तो फिर आप बोलोगे 22-23 का टर्नओवर बोल देते, बट अगर 22-23 का टर्नओवर बोलते तो मुझे बताओ 22-23 जो है वो फर्स्ट अप्रैल 2022 से 31 मार्च 2023 तक चलता। एंड निर्मला सीतारमण जी जो बजट प्रेजेंट कर रही थी वो कौन सी डेट को कर रही थी? फर्स्ट फेब 2023। और इस दिन अगर बोल देती कि प्रीवियस ईयर 22-23 का टर्नओवर है वो अप टू 400 करोड़, तो लोगों के पास 2 महीने का टाइम फिर भी था।
फिर भी दो महीने में मैनुपुलेट कर सकते थे। तो इसके लिए निर्मला सीतारमण जी ने बोला कि मैं 21-22 का टर्नओवर देखूंगी, क्योंकि 21-22 का टर्नओवर आप मैनुपुलेट नहीं कर सकते, उसको चेंज नहीं कर सकते, वो कंपनीज का टर्नओवर ब्लॉक हो चुका है, आपने आरओसी में उसका फाइलिंग कर दिया होगा, तो आप कुछ भी नहीं कर सकते। इसके लिए उन्होंने प्रीवियस ईयर 22-23 का टर्नओवर के बारे में जिक्र किया है, ना कि आपका सॉरी प्रीवियस ईयर 21-22 के टर्नओवर के बारे में जिक्र किया है, ना कि प्रीवियस ईयर 22-23 या 23-24। You got my point और नॉट? तो देखो, अगर मैं बोलूं कंपनी के लिए टैक्स रेट क्या है, तो आप ये बोलोगे कंपनी के लिए टैक्स रेट नॉर्मली 30%, बट प्रीवियस ईयर 21-22 का टर्नओवर अप टू 400 करोड़ है तो 25%, फॉरेन कंपनी के केस में सीधा 40%। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर कंपनीज के केस में सरचार्ज लगता है या नहीं? Answer is yes, but companies के केस में सरचार्ज की दो ही रेट होती है। जैसे इंडिविजुअल एचयूएफ एओपी बीओआई में तो कैसा था पता है तुमको कि 50 लाख के ऊपर 10%, फिर 15%, 25%, 37%। कंपनीज में ऐसा नहीं है। कंपनीज के केस में, अरे लिखने वाले, अरे रुको ना यार प्लीज यार, तुम है ना लिख क्यों रहे हो, मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं ना यार, मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं यहाँ पे, ये लिख रहे हैं, हाँ लिखो, लिखो फटाफट, 11 बजने वाले हैं ना, हाँ लिखो फटाफट, मेरा फोटो ले रही है, पाप लगेगा पता है तुझे, ऐसे गांव का ब-, बंदा मिलेगा ना तुझे, तू देखना, ठीक है। वो बंदा बताएगा वो सिटी में रहता है, वो बोलेगा यूके में रहता है, ठीक है, तुझे लगेगा सच में यूके में रहता होगा, वो उत्तराखंड के छोटे से पहाड़ी में रहता होगा करके, ठीक है, वहां तू जाएगी, वहां पहाड़ी पे रहेगी, तू देखना, तू कुछ आइडेंटिफाई कर ले, कुछ नहीं, शादी हो गई मतलब हो गई। ऐसा ही होता था पता है तुमको, एक वो पुराना एक, मतलब एक थे कबीरदास जी या कोई थे जिनकी वैसे शादी करा ली जाए, एक लड़की होती है, वो लड़की एक राजकुमारी होती है, और वो राजकुमारी जो होती है वो राजकुमारी ये बोलती है कि मुझे, मैं ऐसे लड़के से शादी करूंगी जो मेरे से ज्यादा बुद्धिमान हो, जो मेरे से ज्यादा जो है, कवि कालिदास के बारे में सुना आपने कि मेरे से ज्यादा जो बुद्धिमान हो, जो मेरे से होशियार हो, मैं उसी से शादी कराऊंगी। तो बेचारे वो जो पंडित थे, जो वहां मतलब रानी की थी वो, मतलब वो प्रिंसेस थी, तो उसके ने बोला कि मैं मेरे से इंटेलिजेंट बंदे या मेरे लेवल के इंटेलिजेंट बंदे से शादी करूंगी। तो उसके लिए इतने लड़के ढूंढ के लाए, इतने लड़के ढूंढ के लाए, सब लड़के रिजेक्ट, मतलब सब लड़कों वो क्वेश्चन पूछे, वो लड़का आंसर ही नहीं कर पाए, रिजेक्ट रिजेक्ट रिजेक्ट, हजारों लड़के वो रानी ने रिजेक्ट कर लिए। अब एक दिन वो बेचारे वो जो पंडित थे वो परेशान हो गए, बोले इसके लिए लड़का लाए कहां से, ठीक है। तो एक जा रहा था करके, ठीक है, एक वो जब पंडित जा रहे थे तो देखा कि एक बंदा है वो जिस डाली पे बैठा है उसी डाली को काट रहा है, मतलब पेड़ जो है उस पेड़ में जिस डाली पे बैठा है उसी डाली को वो काट रहा है। तो इनको लगा कि हम इससे शादी कराएंगे, कि रानी को इतना घमंड कि मैं गांव में नहीं रहूंगी वह वाला, ठीक है। तो भाई साहब उन्होंने बोला इस बंदे को ले जाते हैं। तो वो बंदा जो है वो दिमाग से पेंडल था उस टाइम पे, ठीक है, मतलब वो अनसाउंड माइंड था, यू कैन से दैट। कभी काल इतना बिल्कुल होशियार नहीं था, बिल्कुल होशियार नहीं था। और उसको पहले तैयार वैयार किया, कपड़े वपड़े पहनाए और वहां रानी के पास ले गए। और रानी के पास ले जाके और बोला कि ये है हमारे कालिदास जी, ठीक है, बहुत बड़े संत है, ये मुंह से नहीं बोलेंगे, इशारों से जवाब देंगे, ठीक है, इशारों से जवाब देंगे। तो रानी ने कुछ पूछा करके, ठीक है, रानी ने ऐसे पांच उंगलियां बताई, ठीक है, पांच उंगलियां कुछ बताई ऐसे, तो ऐसा कुछ बताया। तो कवि कालिदास को लगा कि ये बोल रही है कि मैं थप्पड़ मारूंगी, तो उसने जो है ऐसा मुक्का बताया, बोला ऐसा कि मैं ऐसा ऐसा बताया, ठीक है। तो फिर पंडितों में पूछा गया कि भाई ये कहना क्या चाहती है, इन्होंने आंसर क्या दिया है। तो इन्होंने कुछ बोला कि भाई ईश्वर के, के रूप कोई अनेक होते हैं करके, अनेक रूप है, ठीक है। तो उन्होंने कुछ बोला कि लेकिन उसको एक साथ में रखना पड़ता है, ऐसा कुछ था करके, ठीक है, कि अपने पांच इंद्रियां होती है उनको साथ में रख, ऐसा ऐसा उन्होंने एक्सप्लेन कर दिया। दूसरा क्वेश्चन और पूछा ऐसे, उसने बोला कि एक थप्पड़ मारूंगी, मतलब उसको ये लगा कि ईश्वर एक है, तो उसने बोला दो, <laughs> ठीक, तो उसको लगा कि ये बोल रही है मैं आ, एक आंख फोड़ूंगी, तो उसने बोला कि मैं दो फोड़ दूंगा, ठीक है। तो बोला ईश्वर एक नहीं है, उसके रूप अनेक है। तो ऐसा करके उसकी शादी हो गई। भाई साहब उसने बहुत दिमाग लगाया था। शादी के बाद पता चला कि भाई मैंने किससे शादी की है, हाँ किससे शादी की है। अब उसमें क्या हुआ कि वो रानी जो थी उसको बेचारी के साथ मोए मोए हो गया, ठीक है, उसकी शादी हो गई। उसके बाद उस रानी को लगा और उसने उसको फिर सुनाया, किसको, कवि कालिदास, कालिदास नाम था उसका पहले, आई थिंक आप ये स्टोरी सुनी होगी कहीं पे, आपने नहीं सुनी, पहली बार सुन रहे हो, हाँ। फिर उसको पता चला और उसकी बीवी ने उसकी बहुत बेइज्जती की, मतलब इतनी बेइज्जती की ना दिल मतलब टूट गया करके, ठीक है। बंदा गुस्सा हो गया और गुस्सा होके और वो जंगल में निकल पड़ा। और उसके बाद उसने बहुत मेहनत की, बहुत पढ़ाई की और उसके बाद वो कवि, महाकवि कालिदास कहलाए करके, ठीक है, होशियार बन के आया। तो ऐसा दिल आपका टूटना चाहिए <laughs> कि जहां पे सीधा रैंक करके, ठीक है, <laughs> बोला किसी ने ये बोला तुम्हारा आंसर नहीं आ रहा है करके, ठीक है, और ऐसा दिल तोड़ दे, बोला नहीं नहीं तुम तो क्या फाउंडेशन में कितना आया था, बोला दो सौ दस, बोला इनसे बात ही नहीं करेंगे हम, ठीक है। तो इसमें बहुत सारे मैसेज है कि तुम कितना भी ढूंढ लो, गांव वाला मिल सकता है तुमको, ठीक है, नहीं मिलेगा, चलो कोई बात नहीं। ये बोलता है मेघदूत लिखी थी फिर उन्होंने, अच्छा उन्होंने मेघदूत लिखी थी कुछ, हाँ तो आप पढ़ोगे तो बाद में पता चलेगा, मैंने ऐसा पढ़ा हुआ है पहले गाँव में वगैरह, तो गांव में नहीं हुआ सब छोटे थे तो पढ़ा, मुझे स्टोरी सुना। चलो अब हम बात कर रहे थे कंपनी के। एक बात बताओ, डोमेस्टिक कंपनी के इसमें टैक्स रेट क्या है, थर्टी परसेंट, बोलो थर्टी परसेंट।
बट अगर डोमेस्टिक कंपनी का टर्नओवर प्रीवियस ईयर 21-22 का अप टू 400 करोड़ है तो 25%, फॉरेन कंपनी के केस में 40%। अब देखो सरचार्ज लगता है इन पे, बट सरचार्ज की ऐसे चार रेट नहीं है। यहां सिंपल है, अगर डोमेस्टिक कंपनी का टोटल इनकम मोर देन 1 करोड़ है, अप टू 10 करोड़ है तो सरचार्ज 7%, और 10 करोड़ से ज्यादा है तो 12%। मींस डोमेस्टिक कंपनी के केस में 7% एंड 12%, एंड फॉरेन कंपनी के केस में सरचार्ज कम है। फॉरेन कंपनी के केस में टोटल इनकम 1 करोड़ से ज्यादा है, अप टू 10 करोड़ है तो 2%, एंड अगर आपका 10 करोड़ से ज्यादा है तो 5%। अब आप बोलोगे फॉरेन कंपनी में सरचार्ज कम क्यों है? क्योंकि फॉरेन कंपनी के केस में टैक्स रेट बहुत ज्यादा है ना। टैक्स रेट देखोगे तो 40% है, तो जब 40% टैक्स रेट है तो यहां पे सरचार्ज का रेट कम है। You got my point और नॉट? अरे बोलो यस और no. And health and education cess 4% लगेगा always on the taxes plus surcharge, अगर है तो। तो हेल्थ एंड एजुकेशन सेस हमेशा 4%। चलिए इसको कॉपी करिए जो आपको बोर्ड पे दिख रहा है, जो आपको बोर्ड पे दिख रहा है इसको कॉपी कर लीजिए। अनुभव, अनुभव को बड़ा अनुभव है। अनुभव का मतलब क्या होता है? एक्सपीरियंस ना। वाओ, ये बोल रहा है भनवर का मतलब क्या होता है? अच्छा इंसान, अच्छा इंसान। क्या हुआ?
सर सरचार्ज लगाने का
हाँ, सरचार्ज वही ना, ज्यादा कमा रहे हो तो ज्यादा टैक्स भरना है।
इनकम टैक्स तो
इनकम, भाई ऐसा निर्मला सीतारमण जी बोलते हो तुम जब ज्यादा कमा रहे हो तो just pay the more tax. Surcharge, extra charge. Aditya, Mehar, 21-22 का रीजन ये था कि 21-22 का टर्नओवर आज आप चेंज नहीं कर सकते, बाकी किसी भी साल का अगर उसके बाद वाला होता तो आप टर्नओवर चेंज कर सकते थे, मैनिपुलेट कर सकते थे, इसके लिए उन्होंने 21-22 बोला। कुशल, नसीम भाई, 12% ऑफ टैक्सेस, ऑब्वियसली टैक्स पे सरचार्ज लगता है। बोलो डन डन। 11 बज गए यार, पता ही नहीं चला आज तो यार। चलो एक काम करो, दो क्वेश्चन छोटे छोटे लिख लेते हैं, करके आ जाना, ठीक है? मार्जिनल रिलीफ के साथ वाला रहेगा, ठीक है? चलो लिखो, कंपनी के केस में लिखो। अच्छा ये ही नहीं लिखा, ओ भाई साहब, नहीं मैं नहीं बोलूंगा।
सर 23-24 में अगर टर्नओवर होगा
हम्म, इस साल कितना भी टर्नओवर से कोई मतलब नहीं,
दो साल उसका रिवैल्यूएशन कब करेंगे और
दो साल बाद क्या होता है लॉ अपने को पता नहीं ना,
वापस चेंज
होता हो सकता है पहले यहाँ 400 करोड़ की जगह पहले 250 करोड़ होता था, पहले 50 करोड़ होता था, तो पता नहीं कब क्या हो जाए, ऐसा यू कांट प्रिडिक्ट। तो तुम बोलोगे हम तो क्या करेंगे कि दो साल बाद ऐसा होगा ना तो इस साल का टर्नओवर कम रख लेते हैं तो 25-26 में फायदा मिल जाएगा, तुम ये सोच रही हो, बट हो सकता है उस साल कुछ और हो,
सर जैसे जो प्री कोविड था तो उसमें मान लो चार सौ करोड़ से ऊपर का टर्नओवर था, लेकिन कोविड में कंपनी को लॉस हो गया, मतलब लॉस नहीं मतलब कम प्रॉफिट हुआ,
कम प्रॉफिट या टर्नओवर, कम टर्नओवर था। हाँ
तो उस केस में तो उनको टैक्स ज़्यादा भरना पड़ेगा थर्टी परसेंट, तो वो अनफेयर हुआ ना एक तरह से, क्योंकि सर्कमस्टेंस थोड़े वैसे।
मेरी बात सुनो, अभी आज की डेट में जैसे मैंने तो यहाँ पे आपको 25-30% टैक्स लिखवाया है, बट कंपनीज के लिए सीए फाइनल में ऑल्टरनेटिव टैक्सेशन रेजिम आता है। जैसे इंडिविजुअल के लिए 115 बीएससी आया ना, वैसे कंपनी के लिए भी लाया है और उसमें बोला है हर कंपनी को चाहिए तो 22% टैक्स भर दो, एक ऑप्शन दिया है 22% का, बट वो सीए इंटरमीडिएट में नहीं है। सीए इंटरमीडिएट में जो ऑल्टरनेटिव टैक्सेशन रिजीम कंपनी के लिए सेक्शन डाली गई है 115 बी डबल ए करके, और उसमें बोला है कंपनी को कुछ बेनिफिट नहीं मिलेगा, सीधा 22% टैक्स भर दो, 22% प्लस उसमें 10% सरचार्ज डाला है, 4% health and education cess, but वो इंटरमीडिएट के लिए नहीं है करके, ठीक है। तो कंपनीज के लिए टेक केयर किया है, डोंट वरी अबाउट दैट। चलिए एक एग्जांपल लिख लीजिए। हाँ हाँ, एक डाउट ये आ सकता है कि सर अगर कंपनी उस साल में थी नहीं, जैसे देयर में भी पॉसिबिलिटी ना, एक कंपनी उस साल में इनकॉर्पोरेट ही नहीं हुई, कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई है इस साल, नई कंपनी है, या कंपनी लास्ट ईयर ही इनकॉर्पोरेट हुई है, तो क्या होगा, कंपनी को टैक्स कितना लगेगा, 25 या 30? अगर उस साल में वो कंपनी थी नहीं, अरे भाई इस साल की इनकम पे टैक्स लगेगा ना, तो इस साल भाई कंपनी 21-22 में थी ही नहीं, कंपनी इनकॉर्पोरेट ही इस साल हुई है या लास्ट ईयर हुई है, तो क्या होगा, 25 या 30? अब इसको लेके मार्केट में डिस्प्यूट है, कुछ लोग बोलते हैं 25, कुछ लोग बोलते हैं 30। इंस्टीट्यूट ने एक बार क्वेश्चन दिया था MCQ in the CA final, institute ने 30% लिया था। इंस्टीट्यूट बोलती है कि 21-22 में कंपनी होनी चाहिए और उस साल अगर टर्नओवर अप टू 400 करोड़ है तो 25%, अदरवाइज है वो 30% से टैक्स लगेगा। अरे बोलो लगेगा। You got my point और नॉट? यस। चलिए अब एक और चीज समझना, दो क्वेश्चन लिख लीजिए छोटे छोटे, लिखिए, लिखो।
Compute tax liability, compute tax liability of BB Virtuals Private Limited, compute tax liability of BB Virtuals Private Limited, a domestic company, a domestic company, bracket में लिखो turnover of previous year 21-22 was 70 crores. Turnover of previous year 21-22 was 70 crore. और यहां पे लिखो टोटल इनकम 23-24 का टोटल इनकम कितना है? ए बी सी, तीन क्वेश्चन दे रहा हूं। ए में 70 लाख इस साल का टोटल इनकम है तो टैक्स कितना आएगा? बी में 1 करोड़ 1 लाख अगर टोटल इनकम है तो टैक्स कितना आएगा? एंड सी में 10 करोड़ 2 लाख 80,000 है तो टैक्स कितना आएगा? देखो ए में अगर टोटल इनकम सिर्फ 70 लाख है तो टैक्स कितना आएगा, 1 करोड़ 1 लाख है तो टैक्स कितना आएगा, और 10 करोड़ 2 लाख 80,000 है तो टैक्स कितना आएगा। अगर 70 लाख की इनकम है तो देखो टैक्स कितना आता है, मैं बताऊं सीधा 25% ले लोगे, हाँ 25% प्लस 4% हेल्थ एंड एजुकेशन सेस, तो 18,20,000 आ जाएगा। देखो कंपनीज के केस में वो स्लैब रेट नहीं है कि 2.5 लाख 5 लाख, ओ समझ रही हो, कंपनीज के केस में स्लैब रेट नहीं है, फ्लैट टैक्स रेट है। क्या है? फ्लैट टैक्स रेट है। You got my point और नॉट? अरे बोले यस और नो। चलो आज के लिए इतना बहुत है, इन तीनों क्वेश्चन का सॉल्यूशन करके आना। मार्जिनल रिलीफ का ध्यान रखना, ठीक है, क्योंकि सरचार्ज लगेगा 1 करोड़ पे एंड 10 करोड़ पे सरचार्ज की रेट चेंज होगी, तो वहां दोनों जगह मार्जिनल रिलीफ का ध्यान रखना पड़ेगा। चलिए आज के लिए इतना बहुत है, कल कंटिन्यू करते हैं। Thanks a lot people, that's enough for today from my side.